हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार अड्डा 247 पर। दोस्तों आज हम करने वाले हैं एक ऐसे चैप्टर की बात जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में और लगभग हर एग्जाम के अंदर आता है। कोई भी एग्जाम का बच्चा इस क्लास को देख सकता है और इस वीडियो के अंदर सारे के सारे टाइप्स बहुत कम समय के अंदर मैं समझाने का आपको प्रयास करूंगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेंगे तो simple interest के ऑलमोस्ट सारे डाउट आप लोगों के बहुत कम टाइम के अंदर क्लियर हो जाने वाले हैं। तो simple interest जो चैप्टर है बच्चे, वो आपका सीयूईटी exam में भी और अन्य एग्जाम्स के अंदर भी ये काम में आने वाला है। तो आप सभी साथी इसको पूरा कंप्लीट देखेंगे तो आपको डेफिनेटली इसका जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा, फायदा होगा। तो बच्चों simple interest की बात कर ली जाए, simple interest को हम लोग क्या बोलते हैं? साधारण ब्याज। simple interest का मतलब क्या, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको हम लोग? साधारण ब्याज, है ना, सिंपल और इंटरेस्ट। तो बच्चे जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ऐसा ब्याज जो साधारण हो, सिंपल हो। नॉर्मली हम लोग जो ब्याज पढ़ते हैं quant के अंदर, वो हम लोग दो तरह के ब्याज को डिस्कस करते हैं, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, यानी कि सिंपल और कंपाउंड। तो यहाँ पे हम लोग simple interest की बात करेंगे ओनली। सबसे पहले बात करें कि ब्याज क्या होता है। देखो जी, आपने कुछ पैसा किसी से उधार लिया, मान लो कि दस हजार रुपए आपने किसी से उधार लिए। जो पैसा आपने उधार लिया या उधार दिया उसको हम लोग बोलते हैं मूलधन, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट। और उसको जब आप वापस करते हो तो उसके अंदर कुछ अमाउंट ऐड करके, कुछ अमाउंट जोड़ करके आप उसको वापस करते हो। मान लो दस हजार लिया और बारह हजार आपने वापस कर दिया, जिसको बोलते हैं टोटल अमाउंट, या फिर हिंदी में बोलते हैं मिश्र धन। तो दस हजार लेके जो बारह हजार दिया, तो ये तो दो हजार रुपए का जो डिफरेंस आया, जो आपने एक्स्ट्रा पे किया, वो आपका ब्याज है। समझ रहे हैं बात को? तो वो ब्याज किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, उसके लिए एक प्रॉपर रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है जिसे ब्याज की दर कहते हैं, और कुछ फिक्स समय होता है, एक साल, दो साल, छह महीने, बीस दिन, अट्ठाईस दिन, पच्चीस दिन, जो भी। तो ये समय आप लोगों को यूज करना होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको यूज करनी होती है, और प्रिंसिपल के ऊपर हम लोगों को एक इंटरेस्ट कैलकुलेट करना होता है जो कि हर साल के लिए बराबर रहता है। ध्यान रखना, simple interest जो होता है ना, वो आपका हर वर्ष जो है वो प्रिंसिपल के ऊपर ही कैलकुलेट होता है। ऐसा नहीं है कि प्रिंसिपल पर ब्याज निकाला फिर वो ऐड किया फिर उसके ऊपर ब्याज, वो कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर होता है। तो दोनों में डिफरेंस होता है, है ना। तो मैं आपको यहाँ पर अभी एक एक चीज को प्रूव करके, एक एक चीज पे बात करते हुए आपको चीजें समझाता हूँ। जैसे बच्चों मान लो सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं, हमने पांच हजार रुपए किसी से उधार लिए, इसको हमने बोला प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन, और हमने जो पैसा लिया उस पर ब्याज की दर है दस परसेंट वार्षिक, यानी कि पर एनम दस परसेंट का हमको जो ब्याज है वो पे करना है। अब यहां पर पूछा गया कि तीन वर्ष के लिए जो साधारण ब्याज बनेगा यानी कि simple interest बनेगा वो क्या है, साधारण ब्याज बनेगा, simple interest बनेगा वो क्या है। बच्चों यहां पर देखो फॉर्मूला भी है जिसका हम लोग यूज करते आए हैं या करते हैं।
आप उस पर भी काम करेंगे, कहीं ना कहीं वो भी ज़रूरी होगा, लेकिन हम बिना उसके भी इसको अगर सोचें तो डायरेक्टली एक बेसिक जो रूट होता है वो क्या है, इस चीज़ को समझो। जैसे देखो 10 परसेंट रेट है तो बच्चे पाँच हजार का दस परसेंट, पाँच हजार का दस परसेंट अगर आप निकालोगे, अगर ब्याज की रेट दस परसेंट है ना, तो इसका मतलब है कि ब्याज बनेगा दस परसेंट, किस पे, प्रिंसिपल पे। तो पांच हजार प्रिंसिपल है, इसका आपने दस परसेंट निकाला तो पांच हजार का दस परसेंट, ये क्या आएगा बच्चे, एक साल का ब्याज, वन ईयर का इंटरेस्ट आ जाएगा। अब हो सकता है कि हमें दो साल का ब्याज निकालना हो, तीन साल का, जितने भी ईयर्स का आपको इंटरेस्ट निकालना है आप यहाँ पे उतने से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे तीन साल का ब्याज निकालना था तो हमने इंटू थ्री कर दिया, ये थ्री ईयर्स का इंटरेस्ट आ गया। तो यहाँ से अगर हम देखें तो इंटरेस्ट कितना बनेगा, देखो ये यहाँ से दो जीरो कैंसिल हो गई, पचास को दस से किया पाँच सौ, पाँच सौ को तीन से गुणा किया तो पंद्रह सौ रुपये। तो पंद्रह सौ रुपये हमारा यहाँ पर क्या बन जाएगा प्यारे बच्चे, simple interest बन जाएगा। क्या बन जाएगा, simple interest बन जाएगा। अब मेरी बात को समझो, अब मेरी बात को समझो, पंद्रह सौ रुपए जो है, देखो फॉर्मूला जो बनता है ना, वो आपने ये फॉर्मूला ही बनाया एक तरीके से, आपने बेसिक कॉन्सेप्ट के थ्रू फॉर्मूला बना दिया। कैसे बना, देखो ये फिफ्टीन हंड्रेड क्या चीज है, simple interest आया है ना, एस आई बराबर, ये पांच हजार रुपए क्या है, प्रिंसिपल है, ये दस क्या है, रेट है, ये तीन क्या है, टाइम है, और अपॉन में क्या आ गया, hundred. So you can get a formula, simple एक फॉर्मूला जो है एस आई बराबर पी आर टी अपॉन हंड्रेड, ये आपके simple interest को फाइंड आउट करने का फॉर्मूला होता है। हम इसके बिना भी चीज़ों को सॉल्व कर पाएंगे। और अगर यहाँ पे बेसिकली हम देखें तो चार वेरिएबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, वन टू थ्री फोर। होता क्या है, इन चारों में से कोई भी एक वेरिएबल मिसिंग आपको दे दिया जाएगा, बाकी आपसे पूछा जाएगा। सपोज आपको पी आर और टी तीनों दे दिए, जैसे कि इस क्वेश्चन में दिए हुए, तो आपसे ऐसा ही पूछेगा। हो सकता है ऐसा ही दे दे और इन तीनों में से कोई भी दो दे दे तो तीसरा वाला वैल्यू आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो। ऐसा नहीं कि उसके लिए अलग से कोई चार फॉर्मूले याद करने हैं, है ना। कई बच्चे क्या करते हैं, प्रिंसिपल का फॉर्मूला होगा simple interest into hundred upon में ये सब एक ही है, उसी के अंदर ही आपको चेंजेस करने हैं। जिसकी वैल्यू आपको पता है वो रख दो और जिसकी नहीं पता वो आपके सामने फाइंड आउट हो जाएगी। ठीक है बच्चा। अब यहां पे एक चीज और आती है, टोटल अमाउंट। टोटल अमाउंट को बच्चे हम लोग हिंदी में बोलते हैं मिश्रधन। क्या बोलते हैं बच्चों, मिश्रधन बोलते हैं। मिश्रधन का मतलब ये होता है कि टोटल हमने कितना अमाउंट उसको पे किया। हमने लिया कितना था, पांच हजार रुपए, प्लस हमने ब्याज कितना दे दिया, पंद्रह सौ रुपए, तो पैंसठ सौ रुपए हमारा क्या हो गया, टोटल अमाउंट। तो इसको आप क्या कह सकते हो, principal plus simple interest. Principal plus simple interest जो है आप लोगों का टोटल हो जाता है अमाउंट। इसको आप लोग क्या बोलते हो, टोटल अमाउंट। उम्मीद करता हूं आप लोग मेरी बात को समझ पाए होंगे। आइए एक क्वेश्चन के माध्यम से इसको कंप्लीटली हम लोग सीखने का प्रयास करते हैं।
ये लीजिए क्वेश्चन है आपके सामने, एक बार आप इसको ट्राई कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन यहाँ पे आपको क्या कह रहा है, इसको आप यहाँ पे बहुत आराम से तरीके से चीज़ों को देख सकते हो, समझ सकते हो। क्या कह रहा है बच्चे, साढ़े सात सौ रुपए, आठ परसेंट रेट, दो वर्ष का साधारण ब्याज। साधारण ब्याज क्या हो जाता है आपका, पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। प्रिंसिपल कितना है साढ़े सात सौ, आर कितना है आठ परसेंट और टाइम कितना है आपके पास दो वर्ष। तो यहाँ पे आप लोग इसको कैलकुलेट करेंगे, इसे कैंसिल किया, यह आ गया पाँच पंद्रह आठ एक सौ बीस, यानी कि वन ट्वेंटी रुपीज़ क्या हो जाएगा बच्चे, अपने पास में simple interest बन जाएगा, वन ट्वेंटी simple interest बन जाएगा। या इस क्वेश्चन को आप लोग ऐसे भी फाइंड आउट कर सकते हो, जैसे आपका प्रिंसिपल कितना है सात सौ पचास रुपये। अब अगर ब्याज की बात की जाए तो आठ परसेंट एक साल का रेट है, तो दो साल का रेट कितना हो जाएगा। simple interest में क्या होता है, एक साल का रेट आठ है तो दूसरे साल का भी आठ है, तो टोटल सोलह परसेंट रेट हो जाएगा अगर हम लोग देखें तो। तो आप साढ़े सात सौ का डायरेक्टली अगर सोलह परसेंट निकालेंगे तो भी आपका यही आंसर आएगा, है ना। तो भी आप लोगों का बच्चे यहाँ से यही आंसर आ जाएगा एक सौ बीस रुपए। तो सिंपली देखो फॉर्मूला इसलिए बताया, कई बार चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं, डेज वगैरह या फ्रैक्शंस वगैरह आ जाते हैं तो आपको थोड़ा सा दिक्कत आती है। अदरवाइज आठ परसेंट की रेट है, दो साल का ब्याज है, तो सीधा सीधा सोलह परसेंट निकालना है आपको, सेवन फिफ्टी का सिक्सटीन परसेंट निकालोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी रुपीज, ठीक है ना। वही चीज़ है, मैंने आपको क्या बताया कि यहाँ पर बच्चे कई बार तो simple interest हम लोगों को निकालना होता है, कई बार प्रिंसिपल, कई बार रेट, कई बार टाइम। तो इन चारों में से कोई भी वैल्यू आप लोगों को फाइंड आउट आउट करने के लिए दे सकता है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बात को अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या है आपके सामने। पैंसठ सौ रुपए है, साढ़े छह परसेंट की रेट है, साढ़े छह परसेंट की रेट है बच्चे। दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा, तो पैंसठ सौ रुपए हो गया हमारा यहाँ पर प्रिंसिपल, है ना, साढ़े छह परसेंट हो गया, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट हो गया, और समय हो गया दो साल का, और अपॉन में क्या आ जाएगा हंड्रेड, अपॉन में क्या आ जाएगा हंड्रेड। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हुआ, साढ़े छः इंटू दो कितना हो गया तेरह, तो तेरह इंटू में पैंसठ, तेरह पाँच पैंसठ का पाँच, छः बच गया, तेरह छः अठहत्तर और छः चौरासी, आठ सौ पैंतालीस आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। आठ सौ पैंतालीस आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा, ठीक है।
बताओ, बात समझ में आ गई आप लोगों को? कोई दिक्कत या परेशानी, किसी प्रकार की कोई टेंशन है तो बताइए। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसी प्रकार से आपको अगर मंथ में टाइम दे दे, जैसे यहाँ पे टाइम क्या दे दिया उसने 30 महीने का, यानी कि 30 मंथ्स का, तो आपको पता है कि रेट जो है आपके पास पर ईयर है, तो टाइम भी आपके पास में पर ईयर में ही होना चाहिए। तो दो हजार रुपये तो हमारा प्रिंसिपल हो गया, सात परसेंट रेट हो गया और तीस महीने का टाइम है, तो तीस महीने को आप ईयर में चेंज करेंगे तो इसको आप बारह से डिवाइड कर दीजिएगा, तो तीस बटे बारह ये आपका समय हो गया और अपॉन में आप लोगों का यहाँ पर हंड्रेड आ गया। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या बन जाएगा, जरा ध्यान से देखिए। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, और इसको आपने कैंसिल किया छः से, तो दो ये हो गया, पाँच ये हो गया, और ये आपका दो से कैंसिल हुआ तो कितना हो गया दस, पाँच सात पैंतीस इंटू में दस, ठीक है। यहाँ पे एक बार कैलकुलेशन फिर से देख लेना, दो हजार रुपए है, सात परसेंट है, तीस महीने का साधारण ब्याज क्या हो गया, तो दो हजार रुपए ये हो गया आप लोगों का, ये कितना हो गया तीस महीने। अगर आप इसको ईयर में देखें तो कितना हो गया आपका ढाई साल हो गया, तीस महीने का मतलब हो गया ढाई साल, और सात परसेंट की रेट है, तो सात परसेंट है तो ढाई वर्ष के हिसाब से सात दूनी चौदह और साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह यहाँ पे जो है आप लोगों का परसेंटेज बन जाएगा। तो दो हजार का अगर आप साढ़े सत्रह परसेंट निकालेंगे तो बात वही है, साढ़े तीन सौ ही आएगा, सही है। पाँच सात पैंतीस इंटू दस कितना हो जाएगा बच्चे, तीन सौ पचास आपके क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर बन जाएगा। तीन सौ पचास आपके क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर बन जाएगा। कोई दिक्कत या परेशानी हो तो बताइए, कोई दिक्कत या परेशानी। ये शायद पिछले वाले क्वेश्चन वाले ऑप्शन डाल दिए इसमें, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको मैं मेजरली यहाँ पे चीज़ों के बारे में बता चुका हूँ कि किस प्रकार से आप लोग ब्याज निकाल सकते हो, या हो सकता है कि आप लोगों को इस तरह से क्वेश्चन दे दे, इस तरह से आपको क्वेश्चन दे दे। अब सवाल में थोड़ा सा ट्विस्ट है, अब कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, एक बार ध्यान से देख करके चीजों को समझने का प्रयास करें। अब कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, ट्विस्ट क्या है, बीस परसेंट की दर से किसी राशि पर ढाई साल का साधारण ब्याज। मैंने क्या कहा था बच्चे, चार चीजें हैं, प्रिंसिपल, simple interest और आपके पास में रेट, टाइम। इन चार चीजों में से आपको तीन गिवन है और आपको एक चीज निकालनी है, और निकालना क्या है आपको राशि, उस राशि का पता चलाएं, यानी कि फाइंड आउट द अमाउंट. तो आपको प्रिंसिपल पता करना है। आपको ये पता है कि simple interest कितना है, दो हजार रुपए। simple interest कितना बता रहा है आपको यहाँ पर, दो हजार रुपए, ठीक है। समय कितना है आपके पास में, यहाँ पे ढाई साल का समय दिया हुआ है और बीस परसेंट की आपको क्या दी हुई है बच्चे, रेट दी हुई है। तो आपके सामने यहाँ पे अगर मैं बेसिक फॉर्मूले से इस क्वेश्चन को करूं तो सिंपली आप कर पाओगे। देखो एस आई बराबर पी आर टी अपॉन हंड्रेड से तो लगभग सारे आराम से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे। तो एस आई बराबर क्या होता है, P R T upon hundred होता है कि नहीं होता? तो simple interest आपको दिया हुआ है टू थाउजेंड, प्रिंसिपल आपसे पूछ रहा है क्या होगा, रेट बीस परसेंट है और टाइम है ढाई वर्ष, ढाई को हम लिख देते हैं पांच बटा दो, ठीक है, ढाई को हमने लिखा पांच बटा दो और अपॉन में आपका क्या आ गया यहाँ पे हंड्रेड। अब आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करें तो बीस पाँच सौ से सौ कट गया, दो इंटू दो हजार यानी कि चार हजार रुपए आपके क्वेश्चन का आंसर आ गया। चार हजार रुपए आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाता है। Four thousand rupees is the answer of your question. ठीक है बच्चों, चार हजार रुपए आपके क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो यहाँ पे हो सकता है इसने प्रिंसिपल पूछा है, कल को रेट या टाइम में से भी कुछ पूछ सकता है, तो आप लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये एक क्वेश्चन है जो कि आप खुद से सॉल्व कीजिएगा, वीडियो को पॉज कीजिएगा और एक बार खुद से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करें। simple interest आपको दिया हुआ है फिफ्टी फोर बराबर प्रिंसिपल इंटू रेट और टाइम कितना है आठ महीने, तो आठ महीने को आप लोगों को वर्ष में चेंज करना पड़ेगा यानी कि एट बाई ट्वेल्व और अपॉन में कितना है आपके पास में यहाँ पे हंड्रेड। तो काटा पीटी करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या किया, चार से कैंसिल किया तो दो और तीन आ गया, तीन से कैंसिल किया तो पाँच आ गया, पाँच दूनी दस से ये कैंसिल हो गया, चौवन इंटू में दस, पाँच सौ चालीस आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। Five forty is the right answer of your question. Five forty जो है आपके क्वेश्चन का बिल्कुल और बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा, ठीक है ना। फाइव फोर्टी आपके क्वेश्चन का सही जवाब बन जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या हो तो बताइए। यहां तक की चीजें आप लोगों को क्लियर हो चुकी होंगी। अब इसके बाद हम लोग एक न्यू कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे, नई चीज पे बात करेंगे, बहुत डिटेल में और एकदम बेहतरीन वाले मेथड पे हम लोग आगे बात करने वाले हैं। क्या चीज है देखते हैं। एक न्यू कॉन्सेप्ट तो नहीं कह सकते, वही बेसिक चीज है, बेसिक कॉन्सेप्ट है जो कि आप लोगों ने अभी नहीं सीखा है, तो इसको हम लोग सीखते हैं। बच्चों अगर मैं आप लोगों को एक बात बोलूं, मैं कहूं कि कोई पैसा था हमारे पास में, हमने उसको इन्वेस्ट किया, उसको हमने इन्वेस्ट किया सपोज टेन परसेंट की रेट से थ्री इयर्स के लिए, और आफ्टर थ्री इयर्स जो है वो पैसा, आफ्टर थ्री इयर्स जो है वो पैसा कितना बन गया, उनतालीस सौ रुपये। कितना बन गया, उनतालीस सौ रुपये विद इंटरेस्ट, विद इंटरेस्ट इतना बन गया। तो हमने कितना पैसा यहां पर इन्वेस्ट किया था, हमारा क्वेश्चन ये है।
A sum became 3900 in 3 years at a rate of 10%. So what is the initial sum? So what is the principal sum? तो ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन है। अच्छा, जो ये उनतालीस सौ लिखा हुआ बच्चे, ये क्या है आपको पता है? ये उनतालीस सौ प्रिंसिपल है या टोटल अमाउंट है? ऑब्वियसली टोटल अमाउंट है, मिश्र धन है, टोटल है, है ना। प्रिंसिपल तो स्टार्टिंग वाला होता है जो हम लोग इन्वेस्ट करते हैं। तो बच्चा इसने ये बात बोली कि उनतालीस सौ रुपए राशि बन जाती है दस परसेंट की रेट से तीन साल में, थ्री इयर्स में बन जाती है। अब यहां पर बात को समझिएगा, एक तो होता है कि आप बेसिक फॉर्मूला से काम करें। कैसे भैया? देखो यहां पे ये क्या है, टोटल अमाउंट है। टोटल अमाउंट बराबर क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल प्लस simple interest, यही होता है। तो टोटल अमाउंट का मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल और simple interest. क्या आपको simple interest पता है? इस क्वेश्चन में तो नहीं पता। प्रिंसिपल पता है? वो भी नहीं पता। तो हमें फाइंड आउट करना है बेसिकली प्रिंसिपल। अगर हम लोग ये माने कि हमारा प्रिंसिपल जो है ना वो पी है, टोटल अमाउंट आपको दिया हुआ है उनतालीस सौ, हमारा प्रिंसिपल क्या है पी, simple interest फिर क्या हो जाएगा पी आर टी अपॉन हंड्रेड, तो पी ये रख दिया, आर कितना है दस, टी कितना है तीन अपॉन में हंड्रेड। तो यहां से आप लोगों को इस इक्वेशन को सॉल्व करके पी की वैल्यू निकालनी है। उनतालीस सौ बराबर पी प्लस ये कितना हो गया आपके पास में तीन बटे दस, थ्री पी बाई टेन, तो दस को किया दस और तीन तेरह पी बटे दस, तेरह पी बटे में दस। तो ये आपने सॉल्व किया, ये आ गया यहाँ पे आपका तेरह तिया उनतालीस, तीन सौ, तीन सौ इंटू में दस, तो हमारा प्रिंसिपल कितना आ जाएगा बच्चे, तीन हज़ार रुपये। हमारा प्रिंसिपल तीन हज़ार आ जाएगा, बिल्कुल ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन बच्चे मैं आपको एक बात ज़रूर बोलूँगा, लेकिन बच्चे मैं आपको एक बात ज़रूर बोलूँगा, और वो बात ये है कि आपके पास में यहाँ पे जो है टोटल अमाउंट उनतालीस सौ बना है। अब मैं इसको आपको दूसरे मेथड से सिखाता हूँ, यानी कि एक बेसिक बोलचाल वाले मेथड से, नॉर्मल एकदम, कोई अपने को एक्स वाई जेड या पी वगैरह नहीं रखना, सीधा सा एक लॉजिक आपको समझाता हूँ। मान लो आपके पास सौ रुपए होते हैं, मान लो आपके पास सौ रुपए होते, आप उसको इंटरेस्ट पे देते दस परसेंट की रेट से। तो पहली बात तो ये कि दस परसेंट की रेट से अगर आप उसको इंटरेस्ट पे देते तो एक साल का ब्याज कितना होता, दस परसेंट, और सौ का दस परसेंट क्या होता है, दस रुपए। एक साल का ब्याज होता है दस रुपए, और आपने उसको तीन साल के लिए दिया होता तो आपको कितना ब्याज मिलता, तीस रुपए, यानी कि टोटल कितने रुपए हो जाते, एक सौ तीस रुपए। मतलब एक रेशो बन गया कि अगर मैं सौ रुपया इन्वेस्ट करता हूं ना तो इस हिसाब से मेरा तीन साल में एक सौ तीस रुपए का टोटल बन जाता है।
अगर बाई चांस मैं आपको बोलूं कि मेरा जो टोटल है ना वो तीन सौ नब्बे रुपए का अगर मुझे चाहिए तो मेरा इन्वेस्टमेंट कितना होना चाहिए? भाई इन्वेस्टमेंट आपका हंड्रेड था तो ये वन थर्टी हो गया। अब आप वन थर्टी से थ्री नाइन्टी यानी कि थ्री टाइम्स चाह रहे हो, तीन गुना चाह रहे हो, तो आपका इन्वेस्टमेंट भी तीन गुना होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? हाँ या ना बोलो, तीन गुना इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। यानी कि एक सौ तीस की वैल्यू अगर तीन सौ नब्बे है तो एक की वैल्यू तीन हो गई, तो सौ की वैल्यू तीन सौ हो गई। वहीं अगर वो बोल रहा है कि उसको टोटल उनतालीस सौ चाहिए, उनतालीस सौ चाहिए, यानी कि इसका कितने गुना हो गया, ये तीस गुना हो गया, तो इसका भी हम लोग अगर तीस गुना करें तो हमारा प्रिंसिपल तीन हजार रुपए नहीं हो जाएगा क्या? तो हमारा प्रिंसिपल तीन हजार रुपए नहीं हो जाएगा क्या बच्चे? ये इतनी सी कैलकुलेशन है, इतना एक बेसिक सा फंडा है। इसको लिखने का तरीका वैसे ही होता है, इसको लिखने का तरीका ये होता है बच्चा, मैं आपको थोड़ा सा इसको लिख के भी समझा देता हूँ। जैसे ये आपका इतनी चीज़ हो गई, अब आपके पास में टोटल अमाउंट दिया हुआ उनतालीस सौ, तो आपने क्या कहा कि एक सौ तीस यूनिट है जो है ना वो किसकी वैल्यू है, उनतालीस सौ की। एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीस। तो आप अगर सौ यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो सौ इंटू में तीस कितना हो जाएगा आप लोगों का, तीन हजार रुपए। सौ इंटू में तीस क्या हो जाएगा आप लोगों का, तीन हजार रुपए बन जाएगा। ठीक है ना, इस तरह से आप सोच सकते हो। अगर आधी बात भी तुम्हारे पल्ले पड़ी है, थोड़ी बहुत भी दिमाग में घुसी है, तो बाकी हम लोग अगले क्वेश्चन के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। एक व्यक्ति ने बारह परसेंट की रेट से एक कहीं से लोन लिया और तीन साल बाद उसने चौवन सौ रुपए दे के और अपना लोन चुका दिया। मतलब चौवन सौ रुपए उसने ब्याज सहित पूरे कंप्लीट दे दिए और अपना लोन दे के फ्री हो गया। तो बच्चे बारह परसेंट की रेट से अगर मान लो सौ रुपए उधार लेता तो बारह परसेंट की रेट से तीन साल में कितने रुपए का ब्याज बन जाता, छत्तीस रुपए का। फिर बारह परसेंट इंटू तीन छत्तीस परसेंट हो गया, तो सौ का छत्तीस परसेंट हो गया छत्तीस। सौ रुपए लेता, छत्तीस ब्याज दे के टोटल कितना देना पड़ता, एक सौ छत्तीस। टोटल कितना देना पड़ता, एक सौ छत्तीस देना पड़ता। लेकिन यहां पर बच्चे, अच्छा उसने उस अवधि के लिए ब्याज के रूप में चौवन सौ रुपए दिए, तो ये क्वेश्चन तो सिंपल ही है। यहाँ तो टोटल अगर चौवन सौ दिए होते ना तब हम लोग ये काम करते हैं। तो ये क्वेश्चन तो आपका वो बेसिक वाला ही सवाल है जो मैंने आपको कहानी समझाई है ना, उसका इसमें आपको जरूरत नहीं है यूज करने की। ये तो सीधा सा ही क्वेश्चन हो गया कि बारह परसेंट की रेट से तीन साल का साधारण ब्याज चौवन सौ रुपए, तो आपको साधारण ब्याज दिया हुआ है, तो principal into rate into time upon में हंड्रेड, तो ये simple interest आपको दिया हुआ है, तो ये तो आप सॉल्व कर लेना। ठीक है, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पंद्रह हजार उत्तर आ जाएगा इसका। तो जो मैंने आपको चीज समझाई है ना, मैं आपके सामने वो, हाँ ये वाली चीज जो है ना, ये आपको यहां पर जो अभी मैंने बात समझाई है उसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि देखो क्या था उसमें तो simple interest दिया था, तो simple interest आप रख के और कर लोगे, लेकिन यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, छत्तीस सौ तीस रुपए टोटल प्राप्त होते हैं, यानी कि छत्तीस सौ तीस रुपए क्या है, टोटल अमाउंट है। तो बच्चे सात परसेंट की रेट से तीन वर्ष के अंदर किसी आदमी को टोटल जो है ना छत्तीस सौ तीस रुपए मिलते हैं, तो उसने स्टार्टिंग में कितने रुपए इन्वेस्ट किए हुए होंगे, हमें आपसे ये जानना है कितने इन्वेस्ट किए हुए होंगे। तो आप एक बात को समझो, अगर सौ रुपए इन्वेस्ट किए होते तो सात परसेंट की रेट से तीन साल में इक्कीस रुपए का ब्याज बनता, तो एक सौ इक्कीस रुपए हमारा टोटल अमाउंट हो जाएगा। अगर सौ रुपए प्रिंसिपल है तो एक सौ इक्कीस क्या हो जाएगा, टोटल अमाउंट। देखो तीन चीजें हैं, टोटल अमाउंट, ये प्रिंसिपल है, और ये क्या है बच्चे, simple interest है। ये क्या है बच्चे आपके पास में, simple interest है। उम्मीद करता हूं आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे, उम्मीद करता हूं आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। अब यहां पे कहानी को समझो, अब यहां पे कहानी को समझो। आपको हो सकता है वो टोटल अमाउंट की वैल्यू दे, हो सकता है वो simple interest की वैल्यू दे, हो सकता है वो प्रिंसिपल की वैल्यू दे। आपको टोटल अमाउंट दे रहा है छत्तीस सौ तीस, जो कितना है एक सौ इक्कीस, किसके बराबर हो गया छत्तीस सौ तीस। सो एक बराबर क्या हो जाएगा थर्टी। अब मुद्दा ये है कि निकालना क्या है, किस चीज की वैल्यू चाहिए। अगर आपको प्रिंसिपल चाहिए तो थर्टी इंटू हंड्रेड, अगर आपको simple interest चाहिए तो थर्टी इंटू ट्वेंटी वन, और टोटल चाहिए तो इंटू में one twenty one. We want principal, principal is hundred unit and one unit is equals to thirty. So ये कितना बन जाएगा, तीन हजार रुपए। अब आप चाहो तो इस चीज को आप सिंगल लाइन में भी, मतलब कॉन्सेप्ट तो यही है, लेकिन इसी बात को जब आप दूसरी तीसरी बार कर रहे होंगे ना सॉल्व, तो आप एक सिंगल लाइन में इतना काम कर लेंगे। आप कैसे हिसाब लगाओगे कि भाई सात परसेंट की रेट है, तीन साल में कितना हो गया इक्कीस परसेंट हो गया, और टोटल कितना हो जाएगा फिर, अगर इक्कीस परसेंट ब्याज है तो टोटल एक सौ इक्कीस हो जाएगा। तो छत्तीस सौ तीस जो है ना वो एक सौ इक्कीस की वैल्यू है, किसकी वैल्यू है, एक सौ इक्कीस की। तो स्टार्टिंग वाले सौ की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन हजार। मतलब इतनी सी कैलकुलेशन आपको पेपर में करनी होगी। ये सारी कहानी आप लोगों को समझाने के लिए बताई गई है। बेस्ट से बेस्ट कॉन्सेप्ट के थ्रू आप लोगों को मैं चीज़ें बताने का प्रयास कर रहा हूं बच्चे। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से इस चीज़ को समझने का प्रयास करेंगे। देखिए ये क्वेश्चन है, आराम से वीडियो पॉज करो और एक बार ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है।
साढ़े तेरह परसेंट ब्याज रेट है, चार साल में कोई पैसा इतना बन गया। बच्चे अगर सौ रुपए होता तो साढ़े तेरह परसेंट की रेट से चार साल में कितना हो जाता ये, सत्ताईस दूनी चौवन, वन फिफ्टी फोर रुपीज हो जाता। और ये कितना हो गया, three zero eight zero. So it means three zero eight zero जो है, थ्री जीरो एट जीरो जो है वो किसकी वैल्यू है, वन फिफ्टी फोर की। तो हंड्रेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो हंड्रेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसको आप कैंसिल करोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी से, twenty into hundred is equals to two thousand rupees. दो हजार रुपए आपके इस खूबसूरत से सवाल का आंसर हो जाएगा। बताइए, two thousand rupees is the answer. तो आपको उम्मीद करता हूं कि simple interest के बारे में थोड़ा सा तो ऐसे जानकारी हुई होगी। देखो जब तक हम लोग क्वेश्चन नहीं सॉल्व करते ना, आप जब जब तक आप लोग इस पूरे के पूरे वीडियो को देख के आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करने नहीं बैठोगे, तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपने क्या सीखा है, अच्छा सीखा है, बुरा सीखा है, क्या सीखा है। आपको तब भाई हम कोई चीज़ अगर सीखते हैं तो उसको जब हम लोग यूज़ करेंगे तभी पता चलेगा ना। मार्केट से कोई सामान खरीद के लाते हैं तो जब घर पे आके उसको इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, तभी तो पता चलता है ना अच्छी है बुरी है। तो अभी आप समझ रहे हो चीज़ों को, मार्केट से अभी सामान तुम खरीद रहे हो, अभी घर जाके उसको जब यूज़ करोगे, मतलब क्वेश्चंस करोगे, तब आप लोगों को ये चीज़ों के बारे में पता चल जाएगा। ठीक है, आओ अब मैं आप लोगों को the soul of this chapter, इस पूरे के पूरे अध्याय की जो आत्मा है, जो सबसे महत्वपूर्ण काम है, वो आपको मैं आज यहाँ पे सिखाने वाला हूं। बच्चे मैं यहाँ पे बात करने वाला हूं ब्याज की दर। ब्याज की दर बोले तो रेट ऑफ इंटरेस्ट। मतलब आधे सवाल ऐसे होंगे पूरे चैप्टर में, लगभग आधे क्वेश्चन जिसमें सिर्फ रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना होता है, हमें simple interest निकालना होता है। यूं तो हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है एस आई बराबर पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। अगर यहां से हमें आर निकालना होगा तो हम लोग यहां से निकाल सकते हैं, simple interest इंटू हंड्रेड हो गया, अपॉन में पी इंटू टी आ जाएगा, तो यहां से इस फॉर्मूले के द्वारा आप लोग आर निकाल सकते हो। ये हो गई फॉर्मूले वाली बात। लेकिन जो एक बेसिक भाईचारे वाली बात है ना कि सर ये रेट ऑफ इंटरेस्ट का मामला क्या है, मतलब क्या है, क्या है ये, कैसे काम आती है, कैसे क्वेश्चन आते हैं। जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं मेंटली अगर आपको उसका तरीका पता होगा तो आप इससे आधे से भी आधे समय में उसको कर लोगे।
देखो सिंपली ब्याज की दर क्या होती है, मैं आपको ये बोलूं, एक छोटे सा एग्जांपल लेते हैं। मेरे पास में छह हजार रुपए थे, सपोज मेरे पास में छह हजार रुपए थे, वैसे नहीं है मेरे पास छह हजार रुपए, गरीब आदमी है, लेकिन हमने मान लिया कि मेरे पास अगर छह हजार रुपए होते और मैंने उसको ब्याज पे दिया, मुझे एक वर्ष के बाद में छियासठ सौ रुपए वापस मिले। क्या मिले? छियासठ सौ रुपए वापस मिले। तो अब मैं जानना चाहता हूं कि मुझे, मुझे फायदा कितने का हुआ। सीधी सी बात है, छह हजार दिए, छियासठ सौ मिल गए, तो छह सौ रुपए का फायदा हुआ। तो ये छह सौ रुपये का फायदा जो है ना बच्चे, ये कितने रुपए पे हुआ, मतलब मैंने कितने का खर्चा किया, कितना इन्वेस्टमेंट किया तब मुझे छह सौ का फायदा हुआ। मैंने छह हजार का खर्चा किया, तो ये कह सकते हो कि छह सौ रुपये का जो फायदा है वो आप लोगों को कितने रुपए पर हुआ है बच्चे, छह हजार रुपए पर हुआ है। तो छह सौ रुपये जो है वो छह हजार का कितना परसेंट है ये पता किया तो हमें पता चला कि दस परसेंट है। दस परसेंट का फायदा इसको होता है अगर एक साल का हम लोग हिसाब किताब लगाएं तो। आप इसको कह सकते हो कि ब्याज की दर क्या है, टेन परसेंट पर एनम, या हिंदी में अगर आप इसको लिखेंगे तो दस प्रतिशत प्रतिवर्ष। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में अगर मैं पूछूं कि छह हजार रुपए को छियासठ सौ रुपए एक साल में बना दिया जाए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, तो आप बोलोगे sir ten percent per annum. Generally पर, पर एनम में रेट पूछा जाता है, तो आप पर एनम नहीं भी बोलेंगे तब भी समझ लिया जाएगा कि टेन परसेंट जो है वो पर एनम आपकी रेट है। यहीं अगर मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछूं कि सर छह हजार रुपए थे, आपने उसको उधार दिया और दो साल बाद आपको बहत्तर सौ रुपए वापस मिलते हैं, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है मुझे बताओ। अब आप कहोगे सर दो साल में मुझे बारह सौ का ब्याज मिला है, तो एक साल में मुझे ब्याज कितना मिला है, छह सौ। देखो रेट आपको पूछी जाए ना जब भी नॉर्मली, तो आपको एक साल की रेट बतानी है। अब यहां आपको एक साल का ब्याज नहीं दिया हुआ, आपको ब्याज दिया हुआ है दो साल का बारह सौ, तो आप पहले एक साल का ब्याज निकालेंगे, यानी कि बारह सौ दो साल का तो एक साल का छह सौ। अब आप वही काम करेंगे कि छह सौ रुपए ब्याज जो है वो कितने रुपए पर है, छह हजार रुपए पर है, तो ये आप लोगों का ब्याज की दर हो जाएगी। समझे बात को? अगर मैं कहूं कि मेरे पास सात हजार रुपए हैं, मैंने इसको उधार दिया और तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद मुझे वापस इक्यानवे सौ रुपए मिले, तो बताइए मेरी ब्याज की दर प्रतिवर्ष क्या है? मतलब मुझे पर साल, हर साल पर ईयर इस सात हजार रुपये पे मुझे कितने परसेंट का फायदा होता है, कितना मैं कमाता हूँ। इक्कीस सौ रुपये हमने कमाए, ninety one hundred minus seven thousand, तो इक्कीस सौ रुपये का फायदा हुआ कितने साल में, तीन साल में। एक साल का फायदा कितने में हुआ, सात सौ रुपये में। तो बच्चे सात सौ रुपये का फायदा, मतलब सात सौ रुपये आपका ब्याज जो बना है, इस ब्याज को बनने के लिए हमने कितना प्रिंसिपल यूज किया है, सात हजार रुपए का।
सात हजार रुपये का। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपकी जो ब्याज की दर है वो कितनी हो जाएगी, टेन परसेंट। सात सौ रुपये का जो आप लोगों का पैसा है या सात सौ रुपये का जो ब्याज है वो कितने प्रिंसिपल पर बना है, सात हजार के प्रिंसिपल पर बना है। तो यही हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है, रेट ऑफ रिटर्न होती है या रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है, रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट होती है, आर ओ आई आप इसको बोल सकते हो। ये लीजिए एक छोटा सा सवाल है, इसको संभालिए, सॉल्व करेंगे बच्चे इसको जल्दी से। देखो पाँच हजार रुपये पर दो सौ रुपये का फायदा हुआ है, दो सौ रुपये का फायदा कितने पे हुआ है, पाँच हजार रुपये पे। तो आपके ब्याज की दर क्या हो गई, तीन जीरो हटाने थे, दो ये हट गए, एक ये हट गया, तो बीस बटे पाँच क्या हो जाएगा, चार percent, four percent per annum, four percent per annum आपके ब्याज की दर हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना आप लोग यहाँ से सीख गए होंगे, चीज़ों को आप अच्छे तरीके से सीख पाए होंगे। इस क्वेश्चन को आप ट्राई कीजिए। ये कह रहा है कि प्रिंसिपल और टोटल अमाउंट का रेशो है दस रेशो बारह एक साल के लिए। प्रिंसिपल और टोटल अमाउंट यानी कि प्रिंसिपल अगर दस रुपये था तो एक साल बाद कितना हो गया, बारह रुपये। तो यहाँ पर जो ब्याज है वो कितना हो गया, दो रुपये का। किस पर, दस पर। दो रुपये का ब्याज हो गया दस पर। तो आप कह सकते हो कि ब्याज की जो दर है बच्चे, ब्याज की जो दर है वो कितनी हो गई यहाँ पर, बीस परसेंट। ये दो रुपए का जो ब्याज है ना वो एक साल में, इसने लिखा हुआ है एक साल बाद। अगर यहाँ पे मान लो दो साल बाद होता तो ये एक जो दो रुपए का ब्याज है ना वो दो साल का ब्याज होता, फिर हम एक साल का ब्याज उससे कैलकुलेट करते, यानी कि उसको हाफ करते, आधा करते, तब आप जाके इस चीज को पता कर पाते। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको जब भी चीज़ें पूछी जाएं तो आप आराम से कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं आपको एक क्वेश्चन और पूछ लेता हूँ। सात हजार रुपये की राशि तीन साल के लिए साधारण ब्याज पर छः सौ तीस रुपये साधारण ब्याज देती है। छः सौ तीस रुपये साधारण ब्याज कितने में, तीन साल में। तो एक साल में कितना हो गया, दो सौ दस रुपये। अब दो सौ दस रुपये का जो ब्याज है वो कितने के प्रिंसिपल पर मिला है, सात हजार के प्रिंसिपल पर। तो ब्याज की जो दर हो जाएगी बच्चे वो कितनी हो जाएगी, तीन परसेंट। ब्याज की जो दर हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, तीन परसेंट यहाँ पर आपके ब्याज की दर हो जाएगी, तीन परसेंट आपके ब्याज की दर हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि यहां तक की बातें आपके दिमाग में अच्छे तरीके से घुस चुकी होंगी, अच्छे तरीके से आपको यहां तक की बातें जो है वो समझ में आ गई होंगी।
ठीक है, हाँ जी। अब बात करते हैं थोड़ी सी और एक और कॉन्सेप्ट की। मान लो मैं आपको बोलूं कि मेरे पास कुछ पैसा था, कुछ पैसा था, हमने इसे इन्वेस्ट किया, तीन साल के बाद ये जो पैसा है, तीन साल के बाद ये पैसा है, कितना रुपए बन गया, पाँच सौ रुपये। कितना था ये नहीं पता, इन्वेस्टमेंट किया, तीन साल बाद ये कितना बन गया, पाँच सौ रुपये। और उसके दो साल बाद, यानी कि स्टार्टिंग से पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद अगर देखा जाए तो ये पैसा बन गया छह सौ रुपये, यानी कि यहां से यहां का दो साल का अंतर हो गया। तो मुझे बताइए कि स्टार्टिंग में ये पैसा कितना था। बिल्कुल स्टार्टिंग में अगर बात की जाए तो ये पैसा कितना था ये आपको बताना है। बिल्कुल स्टार्टिंग में अगर बात की जाए कि ये पैसा कितना था तो ये आप लोगों को बताना है। बिल्कुल स्टार्टिंग में अगर बात की जाए ये पैसा कितना था तो ये आपको बताना है। आप कहोगे कि ये पाँच सौ रुपये जो है ना वो क्या है, टोटल अमाउंट है, मतलब इसके अंदर ब्याज सम्मिलित है। कितना ब्याज इसके अंदर है? ये पैसा तीन साल के बाद पाँच सौ बना है तो इससे पहले तो कम ही होगा ना पाँच सौ से, मतलब यहाँ पे जो भी प्रिंसिपल रहा होगा उसके अंदर तीन वर्ष का इंटरेस्ट हमने ऐड किया होगा, उसके बाद आपके पास जो अमाउंट है वो आया होगा यहाँ पर पाँच सौ रुपये का। तीन साल का जो अमाउंट है बच्चे वो आपके पास में आया होगा पाँच सौ रुपये का। मेरी बात को समझे? अब दिक्कत यह है कि तीन साल का ब्याज कितना है यार, ये तो हमें पता ही नहीं इसने। मैंने क्या कहा था, मैंने एक बात बोली थी, आपको याद हो तो। मैंने कहा था बच्चे simple interest जो होता है ना वो हर साल के लिए बराबर होता है। तो उस चीज को यहाँ पे यूज करके देखो, यहाँ पे कितने साल का अंतर है, दो साल का, तो ब्याज का कितना अंतर है, पाँच सौ पाँच सौ छह सौ, यानी कि सौ रुपए का जो ब्याज है वो दो साल में बनता है। अगर दो साल में सौ रुपए का ब्याज बनता है तो बच्चे एक साल का ब्याज कितना हो गया, एक साल का ब्याज कितना हो गया, सौ बटे दो यानी कि पचास। एक साल का ब्याज कितना हो गया, पचास। तो इसके हिसाब से तीन साल का ब्याज कितना हो गया, पचास इंटू तीन यानी कि वन फिफ्टी। तो प्रिंसिपल में जब वन फिफ्टी जुड़ा होगा तब जाके पाँच सौ रुपये आया होगा। तो पाँच सौ माइनस एक सौ पचास, तो आपका जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो कितना हो जाएगा, थ्री फिफ्टी। आपका जो प्रिंसिपल वैल्यू है बच्चे वो कितना हो जाएगा, थ्री फिफ्टी। ये सारी कहानी मैं आपको दोबारा ना समझा करके एक और एग्जाम्पल लेकर के मैं आपको इस बात को समझाता हूं। मैंने कहा कि कोई प्रिंसिपल है, इसको हमने इन्वेस्ट किया, चार साल में, फोर इयर्स में ये पैसा जो है आठ सौ साठ रुपए बन गया, आठ सौ साठ रुपए बन गया।
और अगर छः साल बाद हम इसको देखें, टोटल छः साल बाद अगर इसको देखें हम लोग, तो ये पैसा बन गया 940। तो बताइए यहाँ पर प्रिंसिपल कितना है। आप वीडियो को पॉज कीजिए और इसको सॉल्व कीजिए और फिर आप देखिए कि क्या आता है आपका आंसर। आप कहोगे सर इस 860 रुपये में ना माइनस करना पड़ेगा चार साल का ब्याज, तब प्रिंसिपल आएगा, सही है कि नहीं। अब यहां से यहां का अंतर कितना है, ये चार साल ये छह साल, तो दो साल का यहां पर ब्याज का अंतर कितना हो गया, अस्सी रुपए। तो एक साल का ब्याज कितना हो गया, चालीस रुपए। तो चार साल का ब्याज कितना होगा, चार इंटू चालीस यानी कि एक सौ साठ। तो एट सिक्सटी में से अगर हम वन सिक्सटी को माइनस कर दें, so we will get the principal amount as seven hundred rupees. सात सौ रुपये आप लोगों का यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा। सात सौ रुपये आप लोगों का यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा। कोई भी दिक्कत या परेशानी आप लोगों को नहीं होगी। बताइए बात को समझे कि नहीं समझे, इतनी बात आपको क्लियर हुई कि नहीं हुई। अब बात की जाए यहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकाला जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए क्या जरूरी है, हमें यह पता होना चाहिए कि इंटरेस्ट है कितना, और वो इंटरेस्ट जितना भी है, मान लो एक साल का इंटरेस्ट है तो एक साल के लिए हमारा प्रिंसिपल कितना रहा। यहाँ पे देखो ये जो स्टार्टिंग में पैसा आया ये प्रिंसिपल ही तो हुआ, प्रिंसिपल कितना है 350, तो यहाँ पर जो भी प्रिंसिपल रहा हुआ इंटू में 100, तो हमारा जो यहाँ पे simple interest था एक साल का वो कितना था, पचास रुपये, और हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो कितना था 350, ये आपने निकाला था। तो यहाँ से आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगी, ठीक है ना, one by seven. So one by seven क्या हो जाएगा, fourteen rights two by seven percent. यही चीज़ अगले क्वेश्चन में करके दिखाओ। मैं आपको पूछूं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने का सीधा तरीका ये है कि वन ईयर का, वन ईयर का जो ब्याज है वो कितना है, और वन ईयर का जो प्रिंसिपल है, मतलब स्टार्टिंग प्रिंसिपल है वो कितना है, इतना चालीस बटे में सात, सात पाँच पैंतीस, पाँच सही पाँच बटा सात परसेंट। ये आप लोगों का मतलब ये जो क्वेश्चन है ना, ये लास्ट में जो अभी मैंने अभी बताया है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अभी तक की क्लास का, जो कि आपके एग्जाम में देखो इंपॉर्टेंट क्या होता है, हम इंपॉर्टेंट किसको बोलते हैं, जो क्वेश्चन एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है। इंपॉर्टेंट का मतलब ये नहीं है कि ये बहुत हार्ड चीज़ है या बहुत मुश्किल चीज़ है, नहीं, आपको जो पेपर में बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है और बहुत सिंपल भी हो सकता है, और वो ये ऐसा ही कॉन्सेप्ट है जो कि आपके पेपर में क्वेश्चन देता है। क्या बोलेगा, कोई प्रिंसिपल था, चार साल में इतना हो गया, छः साल में इतना हो गया, तो बताइए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगी। मैं दिखाता हूँ आपको क्वेश्चंस जिस पे आपको एक बार ट्राई करके देखना है, देखिएगा।
हाँ जी, ट्राई कीजिए एक बार। पाँच साल में 520, कोई पैसा है? पाँच साल में 720 और सात साल में पाँच सौ अड़सठ, यानी कि दो साल और बढ़ गए तो पाँच सौ अड़सठ रुपये हो गया। आप यहाँ पे देखो कि दो साल के अंदर कितना बढ़ा, 520 से पाँच सौ अड़सठ यानी कि 48 दो साल में, तो एक साल में कितना बढ़ा, 24। एक साल का प्रिंसिपल क्या हो गया, चौबीस रुपए, सॉरी एक साल का ब्याज क्या हो गया, 24। तो पाँच साल का ब्याज क्या हो गया, पाँच इंटू चौबीस यानी कि एक सौ बीस। तो पाँच सौ बीस में एक सौ बीस तो ब्याज ही हो गया, तो प्रिंसिपल क्या आएगा, पाँच सौ बीस माइनस एक सौ बीस यानी कि चार सौ रुपये हमारा आएगा प्रिंसिपल। अब यहाँ पे देखो आपका जो ब्याज है एक साल का वो चौबीस रुपये, ये आपने यहाँ से निकाल लिया था, और आपका जो प्रिंसिपल है वो कितना है बच्चे, चार सौ रुपये। तो एक साल का ब्याज चौबीस रुपये, चार सौ रुपये के प्रिंसिपल पर हमें मिला है, तो इसका ब्याज दर जो है वो कितना हो जाएगा बाबू, छः परसेंट। छः परसेंट आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। छः परसेंट आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। बताइए कोई दिक्कत या परेशानी यहां तक किसी प्रकार की, कोई दिक्कत या परेशानी किसी प्रकार की? ठीक है, यहां तक की बात क्लियर है आप लोगों को? हाँ जी, तो ये क्वेश्चन आपके सामने आपको दिखाई दे रहा होगा। इस क्वेश्चन को आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन और बहुत रिपीटेड सवाल है। तीन साल में एक पैसा जो है वो अट्ठाईस सौ रुपये बन जाता है और पांच साल में वो पैसा आपका तीन हजार रुपये बन जाता है। तो यहाँ पे पूछ रहा है बच्चे राशि क्या है, यानी कि प्रिंसिपल क्या है, मतलब कोई पैसा है हमारे पास में, वो पैसा तीन साल के अंदर अट्ठाईस सौ रुपये बन जाता है और पांच साल में यानी कि अगले दो साल बाद वो पैसा तीन हजार रुपये बन जाता है। तो बताइए वो स्टार्टिंग में पैसा कितना था। देखो ऐसा है कि ये जो अट्ठाईस सौ रुपये है ना, ये भी टोटल अमाउंट है, इसके अंदर इंटरेस्ट शामिल है, कितना, तीन साल का। और जो तीन हजार रुपये है ये भी टोटल अमाउंट है, इसमें भी इंटरेस्ट शामिल है। कितने साल का इंटरेस्ट शामिल है इसमें, पांच साल का, तीन और दो पांच साल का। तो या तो हम अट्ठाईस सौ में से माइनस कर लें तीन साल का इंटरेस्ट, हमारे पास प्रिंसिपल आ जाएगा। तो बच्चे एक बात बताओ, यहाँ पे डिफरेंस कितना आया, दो सौ रुपए। तो दो साल का इंटरेस्ट दो सौ रुपए है, तो एक साल का इंटरेस्ट कितना हुआ, सौ रुपए, और तीन साल का इंटरेस्ट कितना हुआ, तीन सौ रुपए। कोई पैसा तीन सौ रुपए जोड़ के अट्ठाईस सौ रुपए बन गया, इसका मतलब पहले वो कितना था, अट्ठाईस सौ माइनस तीन सौ यानी कि पच्चीस सौ, अट्ठाईस सौ माइनस तीन सौ यानी कि पच्चीस सौ रुपए आपके क्वेश्चन का यहाँ पे क्या बन जाएगा बच्चे, आंसर बन जाएगा, ठीक है ना। और इसमें अगर आपको मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ लूं, इसी क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछूं कितनी है, अगर मैं आपको बोलूं कि भैया यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है, तो आपको क्या करना है इसमें, देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए आपको ये चेक करना है कि कितना ब्याज मिला और आपको वो कितने रुपए पर मिला। तो आपको एक साल का ब्याज कितना मिला है, सौ रुपए, और हमारा एक साल का प्रिंसिपल कितना है, पच्चीस सौ रुपए। तो आप कह सकते हो कि हमारे ब्याज की दर कितनी है मेरे भाई, चार percent. Rate of interest would be four percent. वैसे प्रिंसिपल तो आपका पच्चीस सौ आ ही गया था, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछेगा तो चार परसेंट हो जाएगा। अभी अभी हमने इस टाइप पे सवाल किया था तो उसको आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैसे एक सवाल मैं आपको और करा देता हूँ, ठीक है ना, कोई भी क्वेश्चन उठा लो, जैसे ये उठा लो, कोई पैसा जो है चार साल आठ हजार रुपए की राशि चार साल में दस हजार रुपए हो जाती है तो ब्याज की दर क्या है। तो ये तो सिंपल रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसको नहीं लो आप, यहाँ पे थोड़ा सा पेचीदा क्वेश्चन ले लो। मान लो ये क्वेश्चन ले लिया आपने, कोई पैसा दो साल में चार सौ पाँच, कोई पैसा दो वर्ष के अंदर चार सौ पाँच और पांच वर्ष में यानी कि अगले तीन वर्ष में पाँच सौ चालीस रुपए बन जाता है। तो मुझे बताओ तीन साल का ब्याज कितना है, पाँच सौ चालीस माइनस चार सौ पाँच, एक सौ पाँच रुपए। तीन साल का ब्याज एक सौ पाँच रुपए है तो एक साल का ब्याज कितना हो गया, पैंतीस, और दो साल का ब्याज कितना हो गया, पैंतीस गुणा में दो बराबर सत्तर। तो चार सौ पाँच में सत्तर रुपए तो ब्याज है, तो प्रिंसिपल कितना हुआ, चार सौ पाँच माइनस सत्तर, चालीस में से सात गया कितना हो जाएगा, तैतीस, चालीस में से सात गया कितना हो गया, तैतीस, यानी कि तीन सौ पैंतीस रुपये हमारा प्रिंसिपल आ गया। अब वो कहना चाह रहा है, अब वो कहना चाह रहा है कि यहाँ पे ब्याज की दर कितनी है, तो एक साल का ब्याज कितना है, पैंतीस रुपये, और यहाँ पे प्रिंसिपल कितना आ गया अपना, तीन सौ पैंतीस रुपये, ठीक है ना, कितना आ गया, तीन सौ पैंतीस, सही है ना, कि पैंतालीस आएगा, पैंतीस दूने सत्तर, तो इसमें से आपने पाँच पैंसठ घटाया तो आपका यहाँ पर कितना आएगा, तीन सौ पैंतीस ही आएगा। अगर सात पे करें तो तीन सौ पैंतालीस, कैलकुलेशन ठीक है ना सब, दो साल में आ, पाँच साल में पाँच सौ चालीस और दो साल में चार सौ पाँच, तो यहाँ से हो गया आपका एक सौ पैंतीस तीन साल में, तो ये हो गया एक साल का कितना, पैंतीस थी एक सौ पाँच, दो साल का सत्तर, तो चालीस में से सात गया तो तैतीस आ गया, यानी कि तीन सौ पैंतीस रुपये। तो ये इनमें से शायद कोई भी आंसर नहीं बन पाएगा क्योंकि पूरा पूरा वैल्यू नहीं कटेगा। फिर भी आप जो वैल्यू आए वो देख लेना, यहाँ से पाँच से काटोगे तो ये तो आ जाएगा सिक्सटी सेवन और ये आ जाएगा सात, तो ये आपका 700 बटे में 67 ऐसा कुछ आएगा। तो इसको आप कैलकुलेट करके फाइनल आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। कोई भी दिक्कत यहाँ तक के किसी भी क्वेश्चन में तो आप लोग यहाँ पे इसको रिवाइज करके देखिएगा, इसको आप लोग दोबारा भी देख सकते हैं। मैंने आपको सारी चीज़ें, सारी बातें बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश की है, ठीक है ना। तो अब आपका चलते हैं नेक्स्ट टाइप के ऊपर। तो बच्चों नेक्स्ट टाइप का सबसे पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। नेक्स्ट टाइप का मैं आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है आप लोगों का। समझो मेरी बात को। मैंने कहा कि ए के पास कुछ रुपए थे, इसने बी को तीन सौ रुपए दिए दो साल के लिए, और इसने सी को चार सौ रुपए दिए तीन साल के लिए। इन दोनों से मिलाकर, इन दोनों से मिलाकर हमें एक सौ अस्सी रुपए का टोटल ब्याज मिला। कितना ब्याज मिला? एक सौ अस्सी रुपए का टोटल ब्याज मिला। तो आपको बताना है कि प्रत्येक की ब्याज दर क्या है। मतलब दोनों को सेम रेट पे दिया है हमने, दोनों को सेम रेट पर हमने ब्याज दिया है। तो आपको बताना है कि इन दोनों की जो ब्याज दर है बच्चे, जो रेट है वो क्या हो जाएगी। तो सभी बच्चे फटाफट से एक बार मुझे बता दीजिएगा कि यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट आप कैसे निकालोगे। देखो इसका बेसिक तरीका भी है बहुत, इसको आप मतलब डिटेल में भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पे जो वन शॉट करवा रहा हूँ ये, इसमें क्या है, हर सवाल को बहुत ज़्यादा डीपली अपने जाके नहीं पढ़ सकते, हम उसका डायरेक्ट मेथड सीखते हैं कि पेपर में कैसे करना है। बाकी डिटेल के लिए आप लोग चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट में जाके वहां पे आप लोग पूरे चैप्टर्स देख पाओगे। जो काम यहाँ पे दो घंटे में होगा वहां पे वो आठ दस घंटे में होगा, तो इसलिए डिटेल वहां पे ज्यादा होगी। तो बच्चों देखो, अगर मैंने आपको एक चीज बताई थी, मैंने कहा था कि यार रेट ऑफ इंटरेस्ट के बहुत सवाल आते हैं और लगभग क्वेश्चन ही रेट ऑफ इंटरेस्ट के बनते हैं अच्छे अच्छे। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकलता है कि कितना इंटरेस्ट मिला अपॉन कितने रुपए पे मिला, मतलब वो इंटरेस्ट लेने के लिए हमें कितना पैसा इन्वेस्ट करना पड़ा इनटू हंड्रेड। तो यहां पे बच्चों आपको simple interest कितना मिला है टोटल वन एटी रुपीज आपको टोटल simple interest मिला है। करेक्ट बात बोल रहा हूं। अब क्या ये ओनली तीन सौ रुपए में मिल गया क्या? नहीं। क्या ये ओनली चार सौ पे मिला है क्या? नहीं। तो क्या तीन सौ प्लस चार सौ सात सौ पे मिला है? नहीं। ये तीन सौ एक साल तक यूज नहीं हुआ, तीन सौ दो साल तक यूज हुआ है, यानी कि तीन सौ इंटू में दो, छह सौ रुपए पर। चार सौ रुपए तीन साल तक यूज हुआ है तो चार सौ इंटू तीन बारह सौ रुपए। तो ये जो टोटल ब्याज मिला है ये बनने के लिए छह सौ प्लस बारह सौ यानी कि अठारह सौ रुपए का इस्तेमाल हुआ है, ध्यान रखना। तो जो आपका एक सौ अस्सी रुपए मिला है ब्याज, ये कितने रुपए के प्रिंसिपल पर मिला है? छह सौ प्लस बारह सौ यानी कि अठारह सौ रुपए। तो यहां पर जो ब्याज की दर है मेरे प्यारे दोस्तों वो क्या आ जाएगी? दस परसेंट।
Ten percent is your rate of interest. ये आप लोगों का न्यू कॉन्सेप्ट था। अगर आप लोगों को थोड़ी बहुत बात भी इसकी समझ आई हो तो बाकी चीजें हम लोग क्वेश्चन के माध्यम से करने का प्रयास करते हैं। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा बच्चे, ध्यान दीजिएगा। एक व्यक्ति ने तीन साल के लिए चार हजार रुपए, चार साल के लिए पांच हजार रुपए जमा किए। चार हजार रुपए कितने साल के लिए? तीन साल के लिए। और पांच हजार रुपए चार साल के लिए जमा किए, तो कितना हो गया? बारह सौ, और ये हो गया सॉरी बारह हजार और बीस हजार, ये हो गया बत्तीस हजार रुपए। तो बत्तीस हजार रुपए का प्रिंसिपल पर कितना यहाँ पर इंटरेस्ट मिला है हमें? नौ सौ साठ रुपए। तो नौ सौ साठ रुपए का ब्याज मिला है बत्तीस हजार रुपए पर। तो ब्याज की दर क्या हो जाएगी बच्चे? दो जीरो यहां से कैंसिल हो गए, छियानवे बटे बत्तीस, यानी कि three percent is your rate of interest. Three percent, ये this is the shortest form, this is the shortest solution of these kind of questions. आपको अगर वो यहाँ पे बोलता है तो आप पूरा बेसिक से अगर P R T upon hundred plus P R T upon hundred, वहां पे पी और टी की वैल्यू रखेंगे, आर की वैल्यू वहां पे मिसिंग होगी, फिर आप इक्वेशन के द्वारा आर की वैल्यू निकालेंगे। But this is the last and final and very short method for you all guys. अगर आप चाहते हो तो मैं आपको इस टाइप से एक दो क्वेश्चन और करा देता हूं जिससे आपको थोड़ी सी और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आएगी। ट्राई दिस वन, इस क्वेश्चन को आप एक बार ट्राई कीजिए। देखिएगा, छह साल के लिए चार सौ रुपए, छह साल के लिए इसने चार सौ रुपए दिए, चार साल के लिए इसने साढ़े तीन सौ रुपए दिए, और बस इतना ही है। तो ये कितना हो गया? चौबीस सौ, और ये हो गया चौदह सौ, अड़तीस सौ रुपए का इन्वेस्टमेंट हो गया एक तरीके से। कितना ब्याज मिला? एक सौ चौदह रुपए। एक सौ चौदह रुपए ब्याज मिला अड़तीस सौ रुपए पर। तो यहाँ पर दर कितनी हो जाएगी? एक सौ चौदह बटे अड़तीस, यानी कि तीन परसेंट हमारी यहाँ पर ब्याज दर हो जाएगी। तीन परसेंट हमारी यहाँ पर क्या हो जाएगी बच्चे? ब्याज दर हो जाएगी। क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं? ठीक है, ओके रिपोर्ट है ना। तो इस प्रकार से आप लोग इन क्वेश्चंस को बहुत बढ़िया तरीके से, अच्छे तरीके से आप लोग यहाँ पर एनालाइज करके समझ सकते हो, चीजों पे काम कर सकते हो। तो इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर, अगली बात पर। अगली चीज मैं आप लोगों को यहाँ पे समझाता हूँ। जैसे सपोज हमने किसी इंटरेस्ट रेट पर कुछ समय के लिए हमने कोई पैसा उधार पे दिया, ठीक है। अगर मैं कहूं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट दो परसेंट ज्यादा होती तो तीन साल में, तो तीन साल में हमें simple interest के रूप में तीस रुपए ज्यादा मिलते। क्या तीस रुपए ज्यादा मिलते? तीस रुपए ज्यादा मिलते। मैंने क्या कहा, अगर हमने कोई पैसा इन्वेस्ट किया और उससे अगर हम अब दो परसेंट ज्यादा पे इन्वेस्ट करें और तीन साल के लिए, तो हमें तीस रुपए का ज्यादा ब्याज मिलेगा। भाई आप ज्यादा रेट पे आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो बट ऑब्वियस आपको ज्यादा ब्याज तो मिलेगा। कितना ज्यादा मिला है? तीस रुपए। तो उसके हिसाब से पता करो कि प्रिंसिपल कितना है। Find out the value of principal. So let the principal is hundred rupees. Suppose hundred हमारा प्रिंसिपल है। अगर वो दो परसेंट ज्यादा ब्याज रेट पर देगा, भाई जितना परसेंट ज्यादा रेट पर देगा उतना परसेंट का ज्यादा ब्याज मिलेगा। तो दो परसेंट उसने ज्यादा रेट पर दिया तो सौ का दो परसेंट क्या होता है? दो। तो दो रुपए ज्यादा ब्याज मिलेगा आप लोगों को। आप दो परसेंट ज्यादा पर अगर ब्याज पर पैसा दे रहे हो तो आपको दो परसेंट ज्यादा पैसा मिलेगा ब्याज के रूप में। तो कितना आपने कितने साल तक दिया उसको? तीन साल तक। तो हर साल दो रुपए ज्यादा मिलेगा, तो तीन साल में आपको कितना एक्स्ट्रा मिलेगा? तीन साल में आपको एक्स्ट्रा मिलेगा छह। छह यूनिट की वैल्यू हमें कितनी दी गई है बच्चे? थर्टी रुपीज। हमें यहां पर कितना एक्स्ट्रा मिला है? तीस। तो एक यूनिट बराबर तीस बटे छह यानी कि पांच, तीस बटे छह यानी कि पांच। तो आपको प्रिंसिपल अगर पूछ रहा है, इट मींस हंड्रेड की वैल्यू अगर वो पूछ रहा है, तो आपके क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त? पांच सौ रुपए। Five hundred rupees is the right answer. So let me explain this type of questions. Let me explain these kind of questions. तो मैं आपके सामने क्वेश्चन रख रहा हूं, आप ट्राई कीजिए कि आप एक बार उसको कर पाए। So try these kind of questions. एक अमाउंट को हमने किसी ब्याज दर पर चार वर्ष के लिए जमा किया। अगर तीन परसेंट ज्यादा रेट होती तो हमें इतना ब्याज ज्यादा मिलता। तो सही बात है इसकी, जब रेट बढ़ाओगे तो आपको ब्याज तो ज्यादा मिलेगा ही, इसमें तो कोई दो राय है नहीं। तो चार साल के लिए अगर वो तीन परसेंट को अगर बढ़ाएगा तो कितना ज्यादा बढ़ गया? चार इंटू तीन यानी कि बारह परसेंट का ब्याज ज्यादा मिलेगा। ये बात समझ में आई क्या? आपने किसी चीज को, किसी वैल्यू को तीन परसेंट से बढ़ाया और चार साल तक वो तीन तीन परसेंट बढ़ती रही तो बारह परसेंट आपको ज्यादा मिलना चाहिए ना। और उसने वो अमाउंट जो है वो बताया है कितना, चौदह सौ चालीस रुपए ज्यादा मिलता है। So this four, this twelve percent is equals to one four four zero. तो यहां पे एक परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चे? एक सौ बीस। और कंप्लीट प्रिंसिपल की बात करें, हंड्रेड परसेंट की बात करें तो हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू है बच्चे वो आपके पास यहाँ पे कितनी हो जाएगी? बारह हजार रुपए, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। बारह हजार रुपए आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
ठीक है, इतनी बात क्लियर होगी। चलो और मैं आपको पूछूं इस तरह से क्वेश्चंस, इस तरह से मैं आपको सवाल और पूछ के देखता हूं। जैसे देखो ये क्वेश्चन है, पढ़िए इस क्वेश्चन को आराम से, तरीके से, तसल्ली से इस क्वेश्चन को आप एक बार पढ़िए, देन देखते हैं कितने बच्चे इसको सही कर पाते हैं। कह रहा है कि कोई पैसा हमने लगाया और दो परसेंट रेट उसमें बढ़ गई, दो परसेंट रेट बढ़ गई और सात वर्ष में, तो सात साल तक अगर दो परसेंट रेट बढ़ेगी तो चौदह परसेंट आपका पैसा बढ़ना चाहिए, जबकि कितना बढ़ा है चौरासी सौ। चौदह परसेंट बराबर चौरासी सौ, एक परसेंट बराबर हो गया सात सौ, तो सौ परसेंट बराबर कितना आ गया seven double zero double zero, यानी कि सत्तर हजार रुपए आपके क्वेश्चन का आंसर आ गया। Seventy thousand rupees is the answer of your question. Seventy thousand rupees is the answer of your question. Getting my point और not? Getting my point और नॉट बच्चा जल्दी से बताइए। तो हो सकता है कि यहाँ पे ब्याज रेट कम हो रही हो, कम भी हो सकती है, तो उस कंडीशन में ब्याज कम होगा, अगर रेट बढ़ेगी तो वहां पर ब्याज बढ़ेगा। तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है कि सर कम हो जाए तो क्या होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, कम हो जाए तो क्या होगा। साढ़े तीन परसेंट कम हो रही है चार साल तक, तो यहाँ पे हमें ब्याज कम मिल रहा है, तो साढ़े तीन परसेंट के हिसाब से अगर ये कम हो बच्चे तो चार साल में सात दूनी चौदह परसेंट कम हो जाएगा, और उसके कारण हमें ब्याज कितना कम मिल रहा है उन्नीस सौ साठ। तो बस वही सौ परसेंट की वैल्यू आपको निकालनी है, चौदह की वैल्यू इतनी है तो एक परसेंट बराबर कितना हो गया एक सौ चालीस, और सौ परसेंट की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी one four zero double zero, है ना। ये क्या गड़बड़ी हो गई, साढ़े तीन गुणा चार, सात दूनी चौदह, चौदह एक सौ चालीस सही है। पिछले क्वेश्चन के ऑप्शन तो नहीं चेप दिए इसने, तीन सौ पंद्रह हजार, हाँ पिछले क्वेश्चन के आंसर लगा दिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो चौदह हजार रुपये आपका यहाँ पर आंसर बन जाएगा, है ना। साढ़े चौदह और ये कटेगा इस पे फोर्टीन पे, तो फोर्टीन इंटू हंड्रेड, तो चौदह हजार रुपये आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। तो मैं देखो यहाँ पे कोशिश ये कर रहा हूँ बच्चे, आप जितने बच्चे भी क्लास को देख रहे हो अभी अभी के अभी सेशन को पहले तो लाइक करो, और अगर आप लोग को ऐसी वीडियो चाहिए थी ना कि simple interest के सारे टाइप आ जाए, हम लोग इस पेपर में क्वांट में कोई भी क्वेश्चन आ जाए simple interest पे सीयूईटी में, तो हम लोग कर पाए, तो बच्चे इस वीडियो को देखने के बाद आप क्वेश्चन कर पाओगे, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ। बट इसको लास्ट तक देखो, प्रॉपर नोट्स बनाओ, हो सके तो आपके पास अगर कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन है simple interest के जो आपके एग्जाम से रिलेटेड हैं, तो आप उनको ट्राई करें, दैट्स इट। आपका बहुत लंबा चौड़ा काम नहीं है कि मैं पता नहीं क्या क्या पढ़ लूँ, कुछ ज़्यादा टेंशन लेने का नहीं। जितनी चीज़ें बता रहा हूँ इसको ध्यान से अच्छे से आप रिवाइज कर लेना। इस पे बेस्ड क्वेश्चन अगर आपके पास में है तो वो आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। अब आपको मैं यहाँ पे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट कह लो या अगला टाइप कह लो, ये मैं आपको यहाँ पर एक बार समझाने वाला, ठीक है। रेडी हो? चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं बच्चे। अगले कॉन्सेप्ट की हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। मैंने कहा ए ने कुछ पैसा बी से और कुछ पैसा सी से उधार लिया। कितना लिया नहीं पता, लेकिन दोनों से बराबर राशि उधार ली। ए ने बी और सी दोनों से बराबर राशि उधार ली। बी से उसने उधार लिया तीन परसेंट की रेट से दो वर्ष के लिए, और सी से उसने उधार लिया चार परसेंट की रेट से तीन वर्ष के लिए, ठीक है। और उसने इन दोनों को कुल मिलाकर, इन दोनों को कुल मिलाकर जो simple interest पे किया है, जो simple interest बच्चा आपने यहां पर पे किया है वो कितना है आप लोगों का, तीन सौ साठ रुपए। टोटल इंटरेस्ट आपने इतना पे किया है, किसको, बी और सी को, किसने, ए ने। तो आपको बताना है कि इन दोनों को, बी और सी को ए ने कितना रुपया उधार दिया था, प्रत्येक को कितना रुपया उधार दिया था। How much, how much amount was given to each, how much amount A has given to B and C each. प्रत्येक को देखो, आपको कुछ भी समझ में अगर ना आए तो आप एक लिटरली एक मतलब जनरल सी चीज, आप एक सौ रुपए लेके उस क्वेश्चन को सोचना शुरू कर सकते हो, आपकी मैक्सिमम प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व हो जाएगी। मतलब कोई भी अमाउंट मान के आप लोग शुरू कर सकते हो। हर जगह पे अमाउंट ऐसा नहीं कि सौ ही काम करता है, अलग अलग क्वेश्चंस में अलग अलग डेटा के हिसाब से आपको एक वैल्यू अज्यूम करनी होती है, और यही आपको सीखना है कि आपको क्या अज्यूम करना है। ए ने बी को पैसे दिए, हमें नहीं पता कितने दिए, हमने मान लिया कि हंड्रेड रुपए दिए होंगे। ए ने सी को कितना दिया, इसने बोला कि सेम पैसे दिए थे, तो हमने मान लिया यहाँ पर सौ रुपए यहाँ पर भी दिए होंगे। अगर बी को सौ रुपए दिए तीन परसेंट की रेट से दो साल के लिए, तो तीन दूने छह परसेंट, तो छह परसेंट का ब्याज मिला होगा। सौ का छह परसेंट कितना होता है, छह रुपए। तो ए को बी से ब्याज के रूप में छह रुपए मिलेगा अगर उसने सौ रुपए इसे उधार दिए हैं।
और ए को सी से चार परसेंट इंटू तीन, बारह परसेंट, तो सौ का बारह परसेंट कितना होता है? बारह। तो ए को बी और सी से मिला के कितना ब्याज मिला होगा? बारह और छह अठारह, बारह और छह अठारह। लेकिन बच्चे अठारह रुपए ब्याज अगर आप मान रहे हो या फिर अठारह यूनिट ब्याज आप मान रहे हो, तो यहाँ पर जो टोटल simple interest है वो आपको कितना दिया हुआ है? तीन सौ साठ रुपए। तो एक यूनिट का जो वैल्यू होगा वो तीन सौ साठ बटे अठारह यानी कि बीस होगा। एक यूनिट का वैल्यू अगर बीस होगा तो आपको कितने यूनिट की वैल्यू चाहिए? आपको ये तो पता करना है ना कितना कितना पैसा दिया, तो आपको सौ की वैल्यू चाहिए, दो हजार रुपए, यानी कि दो हजार रुपए सौ की वैल्यू है। इसका मतलब ये हुआ कि ए ने बी को दो हजार रुपए उधार दिए थे और ए ने सी को भी दो हजार रुपए उधार दिए थे, क्योंकि प्रत्येक हंड्रेड की जो वैल्यू है वो टू थाउजेंड आई है। अगर पूछे कि ए ने बी और सी को टोटल कितना दिया था, उस कंडीशन में आप कह सकते हो कि टोटल ए ने बी और सी को कुल मिलाकर चार हजार रुपए दिए थे। अगर दोनों का प्रत्येक का पूछे ईच, तो आपका आंसर हो जाएगा दो हजार रुपए। तो आपका आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों दो हजार रुपए। अब मैं आपको इस पूरी कहानी जो समझाई है इसके ऊपर एक उदाहरण, एक सवाल, एक क्वेश्चन देता हूं। आप एक बार अपने तरफ से वीडियो को पॉज करके और इस क्वेश्चन को आप ट्राई कर सकते हैं। देखो, एक व्यक्ति बैंक ए और बी से, एक व्यक्ति जो है, ये व्यक्ति है, ये बैंक ए और बी से ब्याज लेता है समान राशि, यानी कि दोनों को मान लो सौ सौ रुपए दोनों से उधार लिए। पहले पे क्या है, तीन साल के लिए सात परसेंट, तीन साल के लिए सात परसेंट की रेट से, और दूसरे पर चार वर्ष के लिए नौ परसेंट की रेट से। तो अगर दोनों से सौ सौ रुपए उधार लिए होते तो ये जो व्यक्ति है वो दोनों बैंकों को कितना ब्याज पे करेगा, तीन इंटू सात इक्कीस परसेंट, यानी कि ब्याज हो गया इक्कीस रुपए। नौ चौके छत्तीस, छत्तीस परसेंट, तो सौ का छत्तीस परसेंट छत्तीस। तो टोटल कितना ब्याज पे किया इन्होंने यहाँ पर, टोटल कितना ब्याज पे किया यहाँ पर, फिफ्टी सेवन। टोटल कितना ब्याज पे किया यहाँ पर, फिफ्टी सेवन ब्याज पे किया। टोटल कितना ब्याज पे किया, फिफ्टी सेवन ब्याज पे किया।
टोटल कितना पे किया? 57 पे किया। तो 57 अगर आपने यहां पर पे किया है तो इसने क्या बोला कि कितना पे किया है आपने? बाईस सौ अस्सी रुपए। सत्तावन की वैल्यू बाईस सौ अस्सी है तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? चालीस। तो सौ की वैल्यू कितनी आ जाएगी? चार हजार, यानी कि चार हजार रुपए प्रत्येक बैंक से उसने उधार लिए हैं। अब उसने क्या पूछा है, प्रत्येक बैंक से कितना लिया, तो प्रत्येक बैंक से चार हजार रुपए लिया। अगर पूछता दोनों से कुल मिला के कितना लिया है दोनों बैंक से, तो चार प्लस चार यानी कि आठ हजार आपका आंसर आ जाएगा। उस कंडीशन में एट थाउजेंड रुपीज आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। बताइए, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई टेंशन, कोई समस्या तो बताइए। ठीक है, तो इसी प्रकार से आपको जो है क्वेश्चन मिले तो आप लोग आराम से इस चीज़ को सोच सकते हो, इस चीज़ को आराम से आप लोग कर सकते हो। दो बराबर धनराशि सात परसेंट और पांच परसेंट के साधारण ब्याज पर उधार दी गई, दोनों पर अर्जित ब्याज जो है चार साल में नौ सौ साठ रुपए है। दो बराबर धनराशियां जो हैं वो दी गई हैं, दो बराबर धनराशियां दी गई हैं सात परसेंट और पांच परसेंट पर, और चार वर्ष के बाद, चार वर्ष के बाद उनका जो ब्याज टोटल है वो बताया गया है। तो यहाँ कितना ब्याज है, सात चौके अट्ठाईस परसेंट, तो सौ का अट्ठाईस परसेंट क्या हो गया अट्ठाईस, पाँच चौके बीस, बीस परसेंट कितना हो गया बीस, अट्ठाईस और बीस कितना हो गया अड़तालीस। तो अड़तालीस यूनिट का ब्याज मिला होगा दोनों से मिलाकर के, अगर सौ सौ रुपए आपने उधार दिए हैं। लेकिन आपको यहाँ पर ब्याज मिला है नौ सौ साठ का एक्चुअल में, तो एक्चुअल में एक यूनिट की जो वैल्यू है बच्चे वो कितनी है बीस, तो यहाँ पर हंड्रेड यूनिट की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो क्या हो जाएगी दो हज़ार। तो प्रत्येक से दो हज़ार रुपए, प्रत्येक राशि जो आपने उधार ली वो दो हज़ार है। तो बताइए सात परसेंट पर उधार दी गई राशि कितनी है। तो किसी पर भी पूछ लो, चाहे सात पर पूछ लो चाहे पांच पर पूछ लो, दोनों से जब आपने कहा कि सेम राशि उधार ली गई है, बराबर राशि उधार ली गई है, तो इसका मतलब दोनों से ही दो दो हजार रुपए उधार लिए गए हैं।
दोनों से ही दो दो हजार रुपए उधार लिए गए हैं। बताओ बात समझ में आ रही है कुछ? थोड़ी बहुत बात पल्ले पड़ रही है कि नहीं पड़ रही है? अब इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट, गुणा पर आधारित क्वेश्चन। क्या? गुणा पर आधारित, मतलब, मतलब मैं आपको एक क्वेश्चन दिखा देता हूं, आपको पता चल जाएगा कि क्या है ये क्वेश्चन का टाइप। इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं ना, इतने टाइम में जो अमाउंट है वो इतने गुना हो गया, ऐसा हो गया, वो हो गया, तो बताइए रेट क्या है, टाइम क्या है, ये सब क्वेश्चन आप लोगों को इस कैटेगरी के अंदर पूछे जाते हैं। तो देखो बच्चों, कह रहा है कि तीन साल में कोई पैसा सात बटे छह हो गया। अब सात बटे छह होने का मतलब क्या आपको पता है? सात बटे छह होने का मतलब है कि कोई पैसा छह था और वो पैसा कितना हो गया, सात हो गया। जैसे मैं कहूँ कि मेरे पास जो पैसा था वो तीन बटे चार हो गया, तो ये नीचे वाला तो होता है जितना पहले था स्टार्टिंग में, और ये होता है जितना अब है वर्तमान में। तो यहाँ पे कितना है, सात बटा छः है। यहाँ पे जो पैसा हुआ है वो सात बटे छः हुआ है। तो सात बटे छः का मतलब है कि जो छः रुपये था वो सात रुपये हो गया, यानी कि एक रुपये का ब्याज मिल गया। तो आप ये कह सकते हो कि अगर ये छः रुपये प्रिंसिपल है, ये सात रुपये टोटल अमाउंट है, तो ये एक रुपये हमारा क्या है, simple interest है, simple interest है। कितने साल में, तीन साल में। तो आपका जो यहाँ पर टाइम है वो कितना है, तीन वर्ष। तो आपको यहाँ पर फाइंड आउट क्या करना है, रेट परसेंटेज क्या है। आपको यहाँ पर फाइंड आउट क्या करना है बच्चे, रेट परसेंटेज क्या है। देखो कुल मिला के आपको पता है कि चार वेरिएबल होते हैं, एस आई बराबर P R T upon hundred, one two three four, चार वेरिएबल हैं, चार में से कोई भी एक मिसिंग दे देगा, बाकी तीन आपको बता देगा। तो आप हमेशा इस तरीके से कर सकते हो। simple interest अगर आप यहां पर लो कितना, वन, प्रिंसिपल आप यहां पर लो सिक्स, रेट आपको फाइंड आउट करना है, टाइम यहाँ पे आपको दिया गया है थ्री इयर्स, तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आप खुद देख सकते हो। ये हो गया हमारा दो से काटा तीन, पचास बटे में नौ, रेट बराबर आएगा पचास बटे में नौ परसेंट। पचास बटे में नौ का मतलब क्या हो जाएगा, नौ पाँच पैंतालीस, पाँच बच गया, पाँच सही पाँच बटा नौ परसेंट आपके क्वेश्चन का आंसर। पाँच सही पाँच बटा नौ परसेंट आपके क्वेश्चन का क्या हो जाएगा बच्चे, आंसर हो जाएगा। Five rights five by nine percent. तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस मिले तो आप बहुत आराम से उनको कर सकते हो। मैं यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ और सिखाता हूँ। देखो सात बटे चार हो गया, मतलब अगर चार था तो वो सात हो गया, तीन क्या है, ब्याज है।
और कितने वर्षों में? चार वर्षों में। तो आपको यहाँ पे देखो पता क्या है, एस आई बराबर पी आर टी अपॉन हंड्रेड। तो एस आई कितना है आपका? तीन, बराबर पी आर टी, पी कितना है? चार, आर निकालना है, टी यानी कि टाइम कितना है? चार वर्ष, और अपॉन में हंड्रेड। तो आप इसको काटोगे तो ये आ जाएगा यहाँ पे पच्चीस या पिचहत्तर बटे में चार, सेवेंटी फाइव बाई चार, तो अट्ठारह चौके बहत्तर बच गया तीन बटे चार, और तीन बटे चार का मतलब हो जाता है पॉइंट सेवन फाइव। सो आपके क्वेश्चन का आंसर हो। देखो मैं आपको यहाँ पर फिर बता दूं, बार बार बता दूं, ये क्लास जो है, ये वीडियो जो है बच्चे वन शॉट है, यानी कि एक ही वीडियो में कम समय में मैं आपको सारे टाइप करा रहा हूँ। तो आपको ऐसा नहीं है कि अगर डेढ़ घंटे की क्लास है तो बस लाइव में क्लास देखी और बात खत्म, नहीं। इसको आपको दो बार तीन बार आराम से वीडियो को पॉज कर करके एक चीज़ लिखनी है, नोट्स बनाने हैं, इस क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, देन आपका काम पूरा होगा। ऐसे नहीं है कि एक घंटे क्लास देखी डेढ़ घंटे और सीख गए, सिंपल समझ में आया है, सीखे नहीं, समझ में आया है और पहले से पढ़ा हुआ था मेरी क्लासेस को, अब ये देख लिया तो फिर और प्रैक्टिस की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी आपको, फिर तो यहीं से ही सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी आप, ठीक है। तो इस तरह से जो गुणा बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं उसको आप लोग आराम से यहाँ पे सीख सकते हो। हाँ जी, अब इस पे अपने बात कर लेते हैं, एक दो क्वेश्चंस और हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, कोई धनराशि बारह परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने समय में दोगुनी हो जाएगी? दोगुनी का मतलब है अगर सौ रुपए था तो दो सौ रुपए हो जाएगा, अगर सौ रुपए प्रिंसिपल था तो टोटल दो सौ हो जाएगा, और सौ रुपए का यहां पर इसका मतलब आपका ब्याज हो जाएगा। ये बोल रहा है कि दो गुनी हो जाए। आप बोलोगे सर सौ क्यों माना, आप एक मान लो, एक से दो हो जाएगा ऐसा लिख लो। आप चाहे एक से दो लिख लो, चाहे आप दो से चार लिख लो, चाहे आप कुछ भी लिख लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो हमने क्या किया, हमने मान लिया कि हमारे पास एक रुपया था और एक रुपया जो था वो दो हो गया, तो हमारा ब्याज कितना बढ़ गया, एक। कितने रेट से, बारह परसेंट की रेट से। तो आपको पता है एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपके पास में इन चारों में से तीन वेरिएबल हैं, एस आई कितना है एक, प्रिंसिपल कितना है एक, रेट कितना है बारह, और टाइम आपको निकालना है।
चार से काटोगे तीन, चार से काटोगे पच्चीस, तो टाइम बराबर आ गया पच्चीस बटे में तीन साल। पच्चीस बटे में तीन साल का मतलब हो गया आठ सही एक बटे तीन वर्ष, आठ से एक बटे तीन वर्ष। तो ये तो छह वर्ष वाला काट दो, सात वर्ष वाला काट दो, तो एक बटे तीन मंथ का मतलब क्या हो गया, बारह से गुणा करोगे तो आपको पता चलेगा चार महीने। तो आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा आठ वर्ष चार महीने। आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा आठ वर्ष चार महीने। क्या हो जाएगा, आठ वर्ष चार महीने आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। Eight year four months will be the answer of your question, ठीक है ना। तो इस टाइप से कोई भी क्वेश्चन अगर आपके सामने आता है तो आप उसको बहुत आराम से, बहुत आसानी से उसको बना सकते हो। अच्छा, इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है, शॉर्ट मेथड भी होता है। कभी भी आपको इस प्रकार का क्वेश्चन मिले ना कि हमारी राशि जो है वो इतने गुणा हो गई इतने टाइम के अंदर, इतने टाइम में इतने गुणा हो गई, तो बताओ रेट क्या है। या ऐसे बोल सकता है कि इस रेट से इतने गुणा हो गई, बताओ टाइम क्या है। मतलब एक चीज आप देख रहे हो, इतने गुणा हो गई तो दोनों में केस में बता रहा है। अगर वो टाइम बता रहा होगा तो आपसे रेट पूछेगा और रेट बता रहा होगा तो टाइम पूछेगा। दोनों ही तरीके के क्वेश्चन एक ही तरीके से सॉल्व होते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही बेहतरीन और एकदम मस्त मेथड है। जैसे एक एग्जाम्पल लेता हूं, मैंने कहा कि चार वर्ष में कोई पैसा, चार वर्ष में कोई पैसा जो है वो इक्कीस गुणा हो गया। कितने गुणा हो गया, इक्कीस गुणा। तो बताइए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। एक तरीका तो आपको बताइए, इक्कीस गुणा हो गया मतलब अगर एक रुपए था तो इक्कीस रुपए हो गया, बीस रुपए का ब्याज हो गया, ये ऐसा ही हो गया, ये प्रिंसिपल हो गया, और यहाँ पे जो टाइम है वो चार वर्ष हो गया, उससे आप रेट निकालेंगे ऐसा ही बराबर P R T upon hundred. लेकिन मैंने कहा कि जो गुणा वाले क्वेश्चन आते हैं ना कि इतने साल में इतने गुणा हो गया, तो बताओ रेट क्या है। तो आपको क्या करना है, मेरी बात को ध्यान से सुनो। जितने भी गुणा आप कर रहे हो ना, जितने भी गुणा आप कर रहे हो उसको आपको एक कम करना है। इक्कीस में से एक कम किया तो क्या हो गया बीस, इक्कीस में से एक कम किया तो क्या हो गया बीस। जितने भी गुणा कर रहे हो, यहां पे अगर पांच गुणा होता तो यहां चार लिखते, दस गुणा होता तो नौ लिखते, एक्स गुणा होता तो एक्स माइनस वन लिखते, एन गुणा होता तो एन माइनस वन लिखते, यानी कि माइनस वन करना है। अपॉन में जो आपका टाइम है वो लिखना है और इनटू में आपको लिखना है हंड्रेड। तो बीस बटे चार, पांच, पांच इंटू में सौ, यानी कि पांच सौ वर्ष आपके क्वेश्चन का आंसर है। एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लो मैंने कहा कि कोई धनराशि जो है, कोई धनराशि जो है छत्तीस वर्ष में, छत्तीस वर्ष में तेरह गुणा हो गई, छत्तीस वर्ष में तेरह गुणा हो गई तो ब्याज की दर कितनी है? बेसिक मेथड आप सबको पता है, मैं बात कर रहा हूं शॉर्ट की। गुणा कितना है? तेरह, आपको एक कम करना है, क्या हो गया? बारह। अपॉन में जो भी आपका टाइम दिया हुआ है वो रख दो और गुणा में सौ रख दो। बारह बटे छत्तीस, एक बटे तीन, एक बटे तीन का मतलब क्या हो जाता है? तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट। अभी अभी आपने जो क्वेश्चन किया था उसको भी आप इसी मदद से कर सकते हो, इसी की सहायता से कर सकते हो। ये क्वेश्चन था, कोई धनराशि बारह परसेंट की रेट से दो गुनी हो जाती है, तो दो गुनी एक कम करो दो गुनी में से कितना आ गया? एक, बटे में आपका रेट कितना है? बारह इंटू में सौ, तो आप इसको चार से काटोगे तीन, चार से काटोगे ये, तो पच्चीस बटे तीन क्या हो गया? आठ सही एक बटा तीन, और एक बटे तीन का मतलब होता है चार महीने। तो आपके क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? आठ वर्ष चार महीने। मतलब गुणा वाला क्वेश्चन जब भी आए तो आपको गुणा में से एक कम करना है, अपॉन में रेट दिया हुआ है तो रेट रख दो, टाइम दिया हुआ है तो टाइम रख दो, जो आपके पास अवेलेबल है रेट या टाइम में से, और इनटू में आपको हंड्रेड करना है। That's it. एक आधी क्वेश्चन की और आपको मैं करवा देता हूं इस पे प्रैक्टिस। ये कह रहे हैं कोई धनराशि साधारण ब्याज की किसी वार्षिक दर से पांच वर्ष में दोगुनी हो जाती है। एक तो केस ये पांच साल में दोगुनी, मैं लिख देता हूं यहाँ पे पांच वर्ष में दोगुनी। एक केस तो ये सबसे बेहतरीन बेस्ट ट्रिक बता रहा हूं मैं आपको, कभी फेल नहीं होने वाली। पांच साल में दो गुनी, और एक बता रहा है बारह साल में तीन गुना, एक दूसरा वाला है बारह वर्ष में तीन गुना। तो कह रहा है कि ब्याज की कम वाली दर कौन सी है, दोनों की रेट निकाल के चेक कर लो कौन सी वाली कम है, आपको पता चल जाएगा। यहां देखो दो गुना है, दो गुना है तो आप क्या करोगे एक बटे में क्या रखोगे पांच, गुणा में क्या रखोगे सौ, एक बटे पांच गुणा में सौ क्या हो गया बीस परसेंट। गुणा कितना है तीन, एक कम करो दो, बटे में बारह गुणा में सौ, दो बटे बारह यानी कि एक बटे छः, एक बटे छः का होता है सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। दोनों में से ब्याज की कम वाली दर कौन सी है, दिख रहा है साफ साफ क्लियर क्लियर कि सोलह वाली जो दर है वो कम है, तो इसी के साथ आप लोगों का आंसर आ जाता है सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। हम्म बताइए, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। तो इस तरह से आप बड़े आराम से चीजों को समझ सकते हो। अब चलते हैं इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप।
अब बस आपका एक या दो टाइप और बचा है, एक ये है और एक इसके बाद एक टाइप और बचा है। उसके बाद में आपका ये जो पूरा मामला है ये अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। simple interest के ऑलमोस्ट टाइप आप लोगों के हो जाएंगे। अच्छा, मेरी बात को ध्यान से सुनो, ये टाइप का नाम क्या है? जब सभी पार्ट्स का simple interest बराबर हो। अभी आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा कि ये क्या लिखा हुआ है, अभी मैं क्वेश्चन बताता हूं। क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति के पास 820 रुपए हैं, उसने राम और श्याम दोनों को कुछ कुछ पैसे उधार दे दिए। राम को 5% की रेट से 4 साल के लिए पैसा दिया और श्याम को 7% की रेट से 3 साल के लिए पैसा दिया। दोनों को जो simple interest प्राप्त हुआ, दोनों से जो simple interest प्राप्त हुआ वो आपस में बराबर था। मैंने क्या लिखा था ऊपर? जब सभी पार्ट्स का simple interest बराबर हो, दो पार्ट्स, तीन पार्ट्स, जितने भी पार्ट्स हो, और जनरली आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो ऐसे ही आता है, दो पार्ट्स वाला ही, बस दैट्स इट। उसी का मैं आपको बेस्ट ट्रिक बता देता हूँ। जब दिए गए पार्ट्स का simple interest आपको इस तरह से बराबर दे दिया गया हो और आपको पूछे कि कौन से पार्ट पर कितना पैसा दिया, यानी कि इस 820 रुपए में से, इस 820 रुपए में से राम के पास कितना पैसा गया और श्याम के पास कितना। मतलब इन शॉर्ट एक छोटा सा काम करना है तुम्हें, इस 820 रुपए का बंटवारा करना है, किसमें? राम और श्याम में। तो बंटवारा करने के लिए हमें एक रेशो चाहिए जिसके अंदर हम इस पैसे को बांट सके। बस उस रेशो की तलाश है, उस रेशो को आप कैसे निकाल सकते हो आइएगा जानते हैं। तो यहां पर लिखा हमने, अच्छा ये देखो 5% इंटू चार कितना हो जाता है 20, 7% इंटू तीन कितना हो जाता है 21। इससे फास्ट कोई भी तरीका नहीं है, मैं फिर बता देता हूं, बहुत डिटेल में नहीं जा रहा, सीधा सीधा मैं आपको शॉर्ट मेथड पे बात कर रहा हूं ताकि आप इस चीज को समझ पाए। बाकी आप डिटेल में जाएंगे तो क्या होगा, आपको दोनों पार्ट्स के simple interest को बराबर रखना पड़ेगा। जैसे ये राम है, इसका प्रिंसिपल मान लो आर है, है ना, आर है, ये आ गया पी, और यहाँ पे रेट कितनी है 5, टाइम कितना है 4, अपॉन में 100। इसका प्रिंसिपल मान लो एस है, तो प्रिंसिपल ये आ गया, रेट 7 है, टाइम 3 है और बटे में 100, तो दोनों का इंटरेस्ट बराबर है। यहाँ से आर और एस का रेशो आप लोगों को निकालना पड़ेगा, लेकिन हमारे पास इतना समय नहीं है, तो हमें कुछ निकालना निकालना नहीं है, यहाँ से हमें सीधी सीधी सी बात करनी है। आ जाओ, राम और श्याम का रेशो कैसे निकालना है बच्चे? जो आपके पास में ये 20 आया और आपके पास में ये 21 आया, माता रानी का नाम लेके एक काम कर देना, इसको पलट देना। इसको क्या कर देना? पलट देना। यानी कि राम का यहाँ पे 20 है तो ये आ जाएगा श्याम के नीचे, और जो श्याम के पास लिखा हुआ था 21 वो आ जाएगा इधर, उल्टा लिख दिया इक्कीस रेशो बीस। कहने का मतलब ये 20 और 21 है तो इसको 21 और 20 लिखना है, यानी कि उल्टा लिखना है। तो ये आपका रेशो आ गया। अब 21 रेशो 20 में इसको बांट लो, 21 और 20 क्या होता है? 41, 41 बराबर 820, एक बराबर 20। तो अगर राम को कितना दिया ये पूछेगा, एक बराबर 20, 21 बराबर 420, एक बराबर 20 तो 20 बराबर 20 इंटू बीस चार सौ। तो ये पैसा राम को दिया था, ये पैसा श्याम को दिया था, दोनों के हिस्से में कितना कितना पैसा दिया गया था आपके सामने। ठीक है, क्वेश्चन करा देते हैं आपको। अब एक अब एक क्वेश्चन करा देते हैं। कह रहा है कि 625 रुपए की राशि है, अच्छी बात है, 625 रुपए की राशि है, एक हिस्सा 5% पर और दूसरा हिस्सा 10% पर उधार दिया गया। यदि 2 साल के बाद पहले हिस्से और 4 साल के बाद दूसरे हिस्से से प्राप्त ब्याज बराबर हो जाए तो बताइएगा दूसरे हिस्से का पता लगाओ, यानी कि इधर हमने कितना पैसा दिया था ये पता लगाओ। इसको मान लो पहला हिस्सा, इसको मान लो दूसरा हिस्सा। तो पांच दूने दस, दस इंटू चार चालीस, पहले कुछ कटता है तो काट दो, जीरो जीरो कट गया। यहां क्या लिखा हुआ है एक चार, तो रेशो क्या आएगा चार एक, उल्टा रेशो क्या आएगा चार एक, तो चार और एक कितना हो गया पांच। टोटल कितना है आपके पास में 625, पांच बराबर 625, एक बराबर 125। ठीक है, किसका पूछा दूसरे का, दूसरा कौन सा इधर वाला, इधर वाला मतलब सेकंड वाला मतलब वन, तो वन की वैल्यू क्या आ जाएगी 125। अगर पहला हिस्सा पूछता, पहले हिस्से के नीचे कितना चार, तो एक बराबर 125 है, तो चार इंटू एक सौ पच्चीस क्या हो जाता पाँच सौ रुपये। तो दोनों हिस्से आपके पास में पता चल जाएंगे। आप चाहें तो इस क्वेश्चन को मेंटली कर सकते हो यार, क्या दिक्कत है बताओ। दस दूना बीस और ये कितना था पाँच, नहीं उल्टा कर दिया ना, तो ये था आपका पाँच इंटू दो दस और दस इंटू चार चालीस, दस चालीस यानी कि एक चार, एक चार यानी कि उल्टा चार एक, चार एक को बांटोगे तो आपका एक सौ पच्चीस रुपये आ जाएगा।
बात को समझ गए अच्छे तरीके से, एक एक बात आपके दिमाग में क्लियर हो चुकी होगी। इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप कैसे करेंगे। ये क्वेश्चन है, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इसको आप लोग, इसको आप लोग बच्चे इस वीडियो के खत्म होने के बाद जरूर से सॉल्व करके कमेंट करके जाइएगा, ठीक है। अब लास्ट फुल एंड फाइनल कर देते हैं। एक लास्ट टाइप का क्वेश्चन मैं आप लोगों को यहाँ पे और करवाने वाला हूं, उसके बाद में अपना मामला क्लियर है। ये अपना एक लास्ट और अंतिम टाइप क्वेश्चन है जो कि simple interest पे बहुत ज़्यादा रिपीटेड मात्रा में आपको पूछा जाता है। तो इसका भी एक होमवर्क क्वेश्चन होगा। इन दोनों होमवर्क क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में करना है और आपको हमारी जो क्लास है वो कैसी लगी ये भी आपको ऑफलाइन में कमेंट करके जरूर बताना है क्लास खत्म होने के बाद। एक हजार रुपए की एक राशि है, इसको दो भागों में दिया गया है उधार। एक भाग पर ब्याज की दर है छह परसेंट, दूसरे भाग पर ब्याज की दर है दस परसेंट, और दोनों से कुल मिलाकर जो हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला है ओवरऑल वो है नौ पॉइंट दो परसेंट। उसको रखेंगे बिल्कुल बीच में, मिडल में। तो इसने पूछा है कि पहले हिस्से पर कितना पैसा दिया और दूसरे हिस्से पर हमने कितना पैसा दिया इस दस हजार में से। कुछ कुछ पिछले टाइप जैसा ही है, यहां पर भी आपको इस दस हजार रुपए को बांटना है, दोनों का रेशो आप लोगों को निकालना है और फिर आपको बांटना है। अब यहां पर रेशो निकलेगा बच्चे एलिगेशन मेथड से, आप एलिगेशन आगे पढ़ेंगे, पढ़ा हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं तो आगे पढ़ेंगे। तो बच्चे एलिगेशन इसके अंदर लगेगा, कैसे लगेगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना है जीरो पॉइंट एट, इन दोनों का डिफरेंस कितना है थ्री पॉइंट टू, पॉइंट से पॉइंट कट गया, रेशो क्या आ गया एक रेशो चार। यदि इस तरफ आपने एक रुपया दिया है तो इस तरफ आपने चार रुपए दिए, इसका मतलब टोटल आपने कितने दिए पांच। तो इस पांच की टोटल की जो वैल्यू है मेरे भाई वो कितनी है एक हजार। तो एक की वैल्यू कितनी है एक हजार बटे पांच दो सौ। कौन सा पूछा है, दोनों हिस्से क्या है, तो एक की वैल्यू दो सौ है तो चार की वैल्यू क्या आएगी चार इंटू दो सौ आठ सौ। तो आपके क्वेश्चन का आंसर आएगा दो सौ और आठ सौ, दो सौ और आठ सौ आपके क्वेश्चन का आंसर आएगा, ठीक है ना। इसको बोलते हैं एलिगेशन मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। बाकी simple interest वाला तरीका आप लगाओगे प्रॉपर, काफी टाइम टेकिंग ये क्वेश्चन आपका हो जाता है, काफी टाइम टेकिंग आपका ये क्वेश्चन है हो जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन और अपने ट्राई कर सकते हैं यहाँ पे।
देखो नौ हजार रुपये दो हिस्सों में दिया, एक तरफ हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट रखी है सात परसेंट, एक तरफ हमने रखी है तेरह परसेंट, और कुल मिला के जो हमें ब्याज मिला एक साल बाद उस पर ओवरऑल रेट कितनी मिली है नौ पॉइंट आठ। तो क्या करेंगे, यहाँ से आ गया दस यानी कि तीन पॉइंट दो, और ये आ गया आपका दो पॉइंट, इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर ही आ गया, पॉइंट से पॉइंट काटा तो आठ रेशो सात। अगर पहले हिस्से पर आठ रुपये दिए तो दूसरे पे सात दिए, तो आठ और सात कितना हो गया पंद्रह, टोटल पंद्रह हो गया। आपको कितना दिया नौ हजार, तो एक बराबर आ गया छः सौ। कौन सा पूछा है, सात परसेंट पे कितना दिया, तो सात परसेंट पे दिया इस तरफ वाला, इस तरफ वाला मतलब आठ, आठ की वैल्यू निकालनी है, तो आठ इंटू छः सौ बराबर अड़तालीस सौ रुपये, अड़तालीस सौ रुपये आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। ठीक है बच्चे, तो एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए और दे रहा हूं, बड़े ही आराम से इत्मीनान से आप उस क्वेश्चन को करने का प्रयास कीजिएगा। एक व्यक्ति के पास चार हजार रुपये हैं, उसने कुछ हिस्सा ए को और बाकी का हिस्सा बी को दिया इतने इतने परसेंट की रेट से। यदि कुल मिलाकर उसे जो ब्याज मिला वो दस प्रतिशत की दर से मिला, तो बताइए उसने बी को इस चार हजार रुपए में से कितना पैसा उधार दिया। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। जो बच्चा इस क्लास को देखे, अगर वो अब भी इस क्वेश्चन को करके कमेंट ना कर पाए तो फिर उसका पढ़ना बेकार है। आपको मैंने उम्मीद करता हूं कि जो चीजें समझाई है वो एक आपको समझ में आई होगी। एक बार में समझ में ना आए तो ये मत समझना कि तरीका मुश्किल है, तरीके बहुत आसान है। आपको उस चीज को दोबारा तीन बार चार बार पढ़ना है। इस डेढ़ घंटे की क्लास को आप दो तीन बार रिवाइज करें, प्रैक्टिस क्वेश्चंस करें। अगर आपने पहले पढ़ा हुआ था तो आपका बहुत बढ़िया रिवाइज, रिवाइज हो गया, नहीं पढ़ा हुआ था तो आपका यहाँ पे एक बेस जो है स्टार्टिंग बन गया। आप इस चीज को रिवाइज कीजिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके दोनों का और बताइएगा जरूर कि क्लास कैसी लगी, और आपको कोई भी चीज पूछनी हो, कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, आपका उसका जवाब मिल जाएगा। चलेगा, थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।